हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sleepy क्लासेस में। दोस्तों 2021 का prelims हो चुका है, तो चलिए रैपिडली डिस्कस करते हैं। बहुत ही स्पेसिफिकली जब देखें तो क्वेश्चन बहुत ही सिस्टमैटिकली ही लगे हुए हैं इस बार। जो पहले 15 क्वेश्चन हैं वो टेंटेटिवली Economy के हैं और डिटेल्ड सॉल्यूशन नहीं है दोस्तों, डिटेल्ड सॉल्यूशन नहीं है। मैं आपको चाह रहा हूँ बस एक Answer Key देना है, थोड़ा सा जब हम डिस्कस करते हुए कर लेते हैं थोड़ा रिलेटिवली ईजियर होता है स्टूडेंट्स के लिए भी। अगर डिफरेंट वो उनके अगर एग्जाम में जैसे ना आपके जो पेपर कोड होते हैं तो रिलेटिवली ईजियर हो जाता है कि अच्छा ये क्वेश्चन का मैंने क्या आंसर मार्क किया देखना। ओके, तो मैं आपको बस क्विक हिंट्स भी दूंगा साथ साथ में कि कैसे कैसे क्या क्या काम करना है। पहले क्वेश्चन में अगर हम देखें यहाँ पर जो आरबीआई को लेकर था, लग रहा है देखने में इजी क्वेश्चन, लेकिन इतना इजी भी नहीं है। जो मैंने कैसे सॉल्व किया, मैंने तो इसको एलिमिनेशन से सॉल्व किया। यहाँ पर वो कह रहे हैं कि ना कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, वो कह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी एम्पावर करता है, वो कह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी एम्पावर करता है भारतीय सरकार को आरबीआई को रेगुलेट करने के लिए। सर कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसे इतनी हाईफाई बात शायद नहीं लिखी गई। सेक्शन 7 आरबीआई हमने रिसेंटली देखा भी था, बार बार देखा है, पिछले दो साल से देख रहे हैं। सेक्शन 7 करता है आरबीआई एक्ट का, that is correct. तो अगर मैं सिर्फ टू हटा दूं, अगर मैं टू एलिमिनेट कर दूं तो मेरा answer one and three, that means option C बन जाती है। ठीक है सर, एलिमिनेशन बहुत हेल्प करती है। मैंने आपको इसलिए पहले भी कहा था, सर ने भी आपको कहा था कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जितने मुश्किल लगते हैं उतने मुश्किल होते नहीं है। लेकिन पहले दो क्वेश्चन इको के टफ थे तो बच्चे घबरा सकते थे, अरे सर ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, लेकिन रिलेटिवली आगे थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस आते हैं, फायदा मिलता है। ओके, then casual workers, मुश्किल सवाल, बहुत मुश्किल सवाल मेरे मानने में तो। हमने बहुत सारे जो लेबर सर्वे एटसेट्रा डिस्कस किए, लेकिन ये सवाल क्रैक करना फिर भी मेरे हिसाब से कैसे क्रैक हुआ, अगर मैं एग्जाम में क्रैक करने बैठूं तो <clears throat> हमने एक जो पर्टिकुलर हमने कोड ऑन वेजेस एटसेट्रा बहुत कुछ देखा, ठीक है, और एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स की बात भी करते हैं। तो वहां पे जो जो स्टेटमेंट नंबर थ्री है वो कहने की ना भारत सरकार ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है, उसमें कहा गया है कि जो एस्टैब्लिशमेंट इंडस्ट्री है उनको जो लोगों को सैलरी पे करनी है कैजुअल वर्कर्स को बैंक अकाउंट में ही पे करनी है। तो दोस्तों जो कोड ऑन वेजेस है, कोड ऑन वेजेस इसकी बात करता है, वो कह रहा है कि सर ऐसा जरूरी नहीं है, आप कॉइन्स, आप करेंसी नोट्स, आप बैंक अकाउंट, आप चेक के थ्रू भी पे कर सकते हैं। तो जो डायरेक्टली ऑनलाइन या फिर एक बैंक के थ्रू पे करनी है वो कोई मैंडेटरी नहीं है। कोड ऑन वेजेस कहता है, एंड कोड ऑन वेजेस 2019 हमने डीएनडी एटसेट्रा बहुत बार डिस्कस किया हुआ है इसको। वो हमें ये भी बताता है कि कोड ऑन वेजेस की हर एक एम्प्लॉय पर, हर एक वर्कर पे एप्लीकेबल होगा, सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि परमानेंट एम्प्लॉयज, टेम्परेरी या कैजुअल पे होगा। तो वहां से क्रैक हो जाता है कि अगर सर मैं थ्री को हटा दूं तो मेरा आंसर शायद वन एंड टू निकलेगा, बाकी टेंटेटिवली है यूपी भगवान मालिक हमारे, तो ठीक है उनसे देखेंगे UPSC से कि वो क्या बनाते हैं इसका answer. Okay, then option number question number three पर आते हैं। ओके, थोड़ा सेट कर लिए इसको। ओके, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री वो कह रहे हैं कि देखो थोड़ा सिस्टमैटिक सवाल शुरू हो जाते हैं यहाँ पर। वो कह रहे हैं इकोनॉमिक रिसेशन की अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक रिसेशन में सरकार को क्या करना चाहिए, क्या कदम उठाने चाहिए जब हमारी जब जो Economy में ग्रोथ नहीं है। तो जनरली आप कहेंगे अगर मैं टैक्स रेट कम कर दूं लेकिन इंटरेस्ट रेट बढ़ा दूं, सर बात नहीं बनी, दोनों इकट्ठे करते बात बनती। Then वो कहते हैं सरकारी एक्सपेंडिचर बढ़ा दूं प्रोजेक्ट्स पे, येस।
सरकारी एक्सपेंडिचर बढ़ाएंगे, कैपिटल फॉर्मेशन होगी एटसेट्रा, हमने ये भी अनंत बार डिस्कस किया है, तो कोई मुश्किल बात नहीं होनी चाहिए हमारे लिए। टैक्स रेट बढ़ा दें, सर लोगों के टैक्स बढ़ा दोगे तो खर्चा कैसे करेंगे वो, Economy रिवाइव कैसे होगी। एंड सरकार कह रही है मैं अपने खर्चे कम कर दूं, अरे नहीं सर, सरकार आप उसको खर्च कीजिए, प्रोजेक्ट चलाइए, स्कूल बनाइए, बिल्डिंग्स बनाइए। ओके, then उसके बाद चौथा क्वेश्चन है जो मेरे हिसाब से जो आप सिर्फ अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखते हैं सॉल्व हो सकता है, लेकिन अगर नहीं हुआ तब भी it's fine, क्योंकि ना अगर हम पंद्रह में से इको के नौ या दस सवाल कर पाए, सिक्सटी परसेंट भी सब्जेक्ट के कर पाए अपने पढ़े लिखे में से, तो अच्छा अटेम्प्ट मान सकते हैं। तो लेकिन सिक्सटी से ज़्यादा अटेम्प्ट हो जाएंगे यहाँ पर। ओके, वो कहने की स्टेटमेंट्स देखिए पहले कि बाकी सब चीज़ें अगर अनचेंज रहें, मार्केट डिमांड किसी गुड की इंक्रीज बढ़ सकती है, किसी भी गुड की मार्केट डिमांड बढ़ सकती है पहला, अगर उसके सब्स्टिट्यूट की प्राइस बढ़ जाए, ठीक है, सब्स्टिट्यूट मतलब मान लीजिए कि अगर चाय और कॉफी की बात करें तो कॉफी की प्राइस बढ़ जाए तो शायद लोग चाय पीना शुरू कर दें, yes sir might be true. लेकिन कॉम्प्लीमेंट की प्राइस बढ़ जाए, सर कॉम्प्लीमेंट अब बात नहीं बनेगी। अगर मैं को मान लीजिए स्कूटर खरीदना है, मुझे गाड़ी चलानी है सर, गाड़ी खरीदनी है, पेट्रोल का दाम कॉम्प्लीमेंट्री जो कि साथ साथ चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अगर मुझे चाय बनानी है तो मुझे दूध चाहिए ही चाहिए, कॉम्प्लीमेंट करता है ना चाय को, तो देखिए कई लोग जो ब्लैक टी भी पीते हैं, लेकिन कॉम्प्लीमेंट तो करेगा दूध, स्कूटर को पेट्रोल करेगा कॉम्प्लीमेंट, उसके प्राइस बढ़ जाएंगे तो सर मेरा प्रोडक्ट बिकना कम हो जाएगा, तो that is not correct, ठीक है। इंफीरियर गुड, ठीक है, इंफीरियर गुड अगर जो है आपका जो कह रहे हैं जो भी गुड की बात हो रही है इंफीरियर गुड है। इंफीरियर गुड कोई कब क्यों कंज्यूम करता है, जब आपकी इनकम कम होती है यूजुअली, है ना। जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती है आप उसको कंज्यूम करना बंद कर देते हैं। फॉर एग्जांपल पहले एग्जांपल था वनस्पति घी, डालडा घी एटसेट्रा, तो इनकम कम थी, जैसे ही आपकी इनकम बढ़ती थी आप जो किस पर देसी घी एटसेट्रा पर मूव कर जाते थे, ठीक है। तो इसीलिए might not be correct again. And वो कह रहे हैं गुड की ही अगर प्राइस फॉल कर जाए, यस हो सकता है कि डिस्काउंट लगाते हैं तो लोग प्रोडक्ट खरीदने पहुंच जाते हैं, तो इसलिए हम इसको सॉल्व कर सकते थे। यहाँ पर बहुत ज्यादा नॉलेज इको की नहीं चाहिए थी, इसलिए जनरल स्टडीज का पेपर लगता है यहाँ पर। Okay, urban cooperative banks recent 2020 की अमेंडमेंट्स हैं, बहुत सारे क्राइसिस हुए, अनंत एंडलेस टाइम्स हमने अपने ना तो सिर्फ मैं कहूंगा YouTube, paid modules, two minute etcetera, पता नहीं कहां कहां कितनी बार टेस्ट में डिस्कस कर दिया, तो ये गलत नहीं होना चाहिए था, पढ़े लिखे वाली बात करनी है हमने यहाँ पर। तो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स की बात करें यहाँ पर, वो कह रहे हैं कि they are supervised and regulated by boards. Sir ये रिसेंटली ही अमेंडमेंट हुई है और उसके बाद वैसे भी हम देखें तो मान लीजिए मुझे इसके बारे में कंप्लीट ज्ञान नहीं है, ठीक है, मैंने वन को देखता हूँ, ठीक है, okay, equity shares, preference share, yes recently RBI ने अमेंडमेंट करी, आरबीआई ने कहा कर सकते हैं आप, and brought under banking regulation act in 1966, ये भी स्पेसिफिक फैक्ट है, हम पढ़ते हैं अपने जो उसमें वेरियस जो, जो बेसिक यूसीबी शुरू करते हैं, रेगुलेशन शुरू करते हैं। टू एंड थ्री सही है सर, वन होगा कि नहीं होगा, तो सर ये वन में मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है, supervise regulated by local board setup by by government. Sir regulation बड़ी बात कर दी आपने, रेगुलेशन तो आरबीआई ही करता है इनकी भी, एंड रिसेंटली दो हज़ार बीस की अमेंडमेंट्स हैं, उसमें आरबीआई को और पावर दे दी गई है, स्टेट्स के साथ एमओयूज भी साइन कर रहा है आरबीआई, पूरे पूरे कर दिया आरबीआई ने साइन, तो अकॉर्डिंगली यहां पर option two and three, one does not sound right. Okay, then उसके बाद बॉन्ड यील्ड्स, इतनी बार हमने बॉन्ड यील्ड्स पे मैंने एक सेपरेट एक ऐसी आर्बिट कॉन्सेप्ट बना दिया, उसके बाद हमने प्रीमिक्स में सवाल पूछे हैं बॉन्ड यील्ड्स, तो हमने अपने जो क्रैश कोर्स में कवर किया है ना, इतनी बार कवर किया, तो इसलिए लेकिन मेरे हिसाब से आपको ये क्रैक कर लेना चाहिए था कि बॉन्ड यील्ड्स किस पे डिपेंड करती हैं, कि आप कितना उधार अगर आप सरकार अगर आपसे ले रही है तो कितना परसेंट उस पर इंटरेस्ट चार्ज होगा, सरकार को महंगा पड़ेगा सस्ता पड़ेगा, है ना, लॉन्ग टर्म में आपका रिटर्न बढ़ेगा या घटेगा किस पर। अगर यूएस गवर्नमेंट का फेडरल रिजर्व के एक्शंस की सरकार को अगर ओवरऑल देखें कि फेडरल रिजर्व मतलब यूएस का अगर आरबीआई है जो, अगर उस वो क्या डिसाइड करता है कि उसकी इजी मनी पॉलिसी है, टाइट मनी पॉलिसी है, तो सरकार के उधार की टेंशन ऊपर नीचे हो सकती है, क्योंकि इन्वेस्टर्स के पास क्या अपॉर्चुनिटीज हैं। अगर लगता है इन्वेस्टर्स के पास अपॉर्चुनिटी बहुत कम रह गई, भारतीय सरकार पे चाहेंगे इन्वेस्ट करना, यील्ड्स ऊपर नीचे हो सकती हैं, है ना। Then Reserve Bank of India का तो असर पड़ेगा ही पड़ेगा, and inflation, short term interest rates का भी असर पड़ेगा क्योंकि महंगाई ज्यादा कम है। तो अकॉर्डिंगली आप देखते हैं कि आरबीआई की पॉलिसीज कैसे हैं या फिर आपको क्या एक्सपेक्टेशन है गवर्नमेंट से, ज्यादा इंटरेस्ट चाहिए या कम इंटरेस्ट चाहिए, सभी का ही यहां पर आंसर बन जाएगा। ओके, देन देन उसके बाद दोस्तों मुश्किल सवाल, मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल सवाल, एग्जाम में मुझे करना होता है, मैं बहुत दिक्कत में आता है, मैं कैसे क्रैक करता हूं आपको वही समझाता हूं, एंड आंसर राइट है या रॉन्ग भगवान मालिक, ठीक है। लेकिन यहां पर जो कह रहे हैं कि ना ओके कि इसमें से कौन सी कौन सी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स हैं। Okay, foreign direct investment sir मुझे जो बेसिक पढ़ाया गया, जो मुझे जो आपने समझाया, वो मुझे ये समझ आती है बात कि ना इक्विटी कि ना कुछ मैं कुछ इन्वेस्ट कर रहा हूँ कहीं पे, कुछ हिस्सेदारी ले रहा हूँ किसी पर्टिकुलर चीज में, ठीक है। दस परसेंट से ज्यादा हिस्सेदार हिस्सेदारी हो जाती है तो एफडीआई कहलाती है, दस परसेंट से कम वो पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स कहलाती है, एफआईआई कहलाती थी, है ना। तो इसीलिए सर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है। तो डिपॉजिट्स, है ना, किसी चीज के डिपॉजिट अगर मैं डिपॉजिट्स कर रहा हूं दैट मींस शायद मैं कुछ जमा करा रहा हूं पैसा, हिस्सेदारी मैंने नहीं ली शायद, तो इसलिए मैं इसको हटाना चाहूंगा, ठीक है, ऑप्शन फोर को। ऑप्शन फोर हटाती मेरी दो ऑप्शंस एलिमिनेट हो जाती हैं, तो आंसर बनता है वन टू थ्री या थ्री। तो अब मैं क्या करूं, तो सर मैंने ना इस पर मैंने अगर देखूं, अगर मैं तो एग्जाम के बाहर बैठा हूं, रिसर्च करी, तो आरबीआई कुछ और मानता है और डीपीआईआईटी जो हमारा जो, जो डिपार्टमेंट होता है प्रमोशन फॉर जो इंटरनल ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट्स के लिए, तो वो कह रहा है कि वो डिफरेंट तरह से देखते हैं इन चीजों को। वो कह रहा है अगर फॉरेन करेंसी कन्वर्टेबल बॉन्ड्स हैं, जब तक बॉन्ड कन्वर्ट नहीं हो जाता, मतलब आपने उधार दिया था कन्वर्ट होकर वो हिस्सेदारी में नहीं कन्वर्ट हो जाता, तब तक आप कैसे कह सकते हैं कि वो इक्विटी है कि नहीं, तो इसीलिए ये डाउटफुल बन जाता है। And then foreign institutional investment with certain conditions, conditions लगा दी, यस अलाउ हो सकता है, तो टू बन जाता है। अब टू है सर तो क्या करें, तो टू तो एक ही जगह बच रहा है हमारा, तो आंसर वन टू थ्री बन जाएगा। जीडीआर को भी किसी किसी कंडीशन में एडीआर जीडीआर को भी कहा जाता है, accordingly answer becomes your one two three, ठीक है। Might might not be correct, ठीक है, this is what I believe. Okay, then devaluation of currency, यहां पर अगेन UPSC ने बेसिक सवाल को भी अच्छा एक, एक यहां पे ट्विस्ट दिया। वो कह रहे हैं डिवैल्यूएशन करेंसी की आपने वैल्यू गिरा दी तो उससे आपके जो जो एक्सपोर्ट हैं उनकी कंपेटिटिवनेस तो बढ़ती है, वो ज्यादा बिके या ना बिके दैट इज समथिंग एल्स, अच्छी क्वालिटी है या नहीं, लेकिन एक बार बाकी प्रोडक्ट्स तो सस्ते हो जाएंगे ना, तो वो कंपेटिटिव तो हो जाएंगे। And then foreign value domestic currency, नहीं सर उल्टा होगा ना, आपने तो कम अभी तो डिवैल्यू की है। एंड देन ट्रेड बैलेंस बढ़ाएगा, कुछ नहीं कह सकते, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पर टोटल क्या प्रभाव पड़ता है, तो वन ओनली श्योरिटी से हम कह सकते हैं that is the right answer. Okay, then ninth question पर आते हैं। वो कह रहे हैं ब्लैक मनी, सरकार को हर चीज में ब्लैक मनी से जो चिंता हो सकती है यहाँ पर कि आपके जो डाइवर्जन हो रहे हैं रिसोर्सेज के रियल एस्टेट में, ठीक है, चिंता हो सकती है। अनप्रोडक्टिव एक्टिविटीज में जा रहे हैं कि गोल्ड ज्वेलरी ऐसे चीजों में जा रहे हैं, चिंता हो सकती है, ठीक है। डोनेशन जा रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज को, अनअकाउंटेड है, चिंता हो सकती है। लेकिन सरकार को सबसे चिंता होगी कि सर उसका टैक्स खाया गया, उसका टैक्स नहीं मिला क्योंकि वो money, black money, sorry it's a racist kind of a thing to say, why black, why not some let's say रेड मनी, उसको ग्रीन मनी क्यों नहीं कहते, ठीक है। तो इसीलिए लेकिन लेकिन आप इस पर सोचिए एक बारी कि जो काला धन है उससे क्या होता है कि सरकार को टैक्स नहीं मिला, टैक्स नहीं मिला तो डेवलपमेंट नहीं हो पाती, जो अगर हम लोगों को खाना चाहते हैं खिलाना एक्सेट्रा नहीं खिला पाते, सरकार को सबसे ज्यादा चिंता उस बात की होती है कि आपने मुझे टैक्स नहीं चुकाया। ओके, then इनमें से सबसे इन्फ्लेशनरी चीज कौन सी होगी, जो अगर सरकार अपने जो उधार वापस कर दे, ये जनता के पास पैसा आएगा तो उधार उससे इन्फ्लेशन बढ़ सकती है। बाकी देखते हैं, ठीक है। बोरोइंग फ्रॉम द पब्लिक, अच्छा सरकार पैसा ले रही है पब्लिक से बोरो कर रही है, मार्केट में लिक्विडिटी कम हो जाएगी, इससे तो इन्फ्लेशन कम होने के चांस है। Okay, borrowing from banks, bank से सरकार पैसा उधार ले रही है, इन्फ्लेशन कम हो जाएगा, ठीक है। ओके, वन ए मार्क करूं D, sir new money to finance budget, अरे नई नया नोट छाप दिया आपने, मुफ्त में नए नोट छाप दिए, मार्केट में डाल दिए, लिक्विडिटी तो और इंक्रीज हो जाएगी, this will be the most inflationary, ठीक है, मोस्ट पूछा गया तो आंसर डी बन जाएगा। ओके, देन इलेवेंथ पर आते हैं, money multiplier. Sir money multiplier जैसे हमें पता है कि वन अपॉन रिजर्व रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, रिजर्व रिक्वायरमेंट्स का मतलब क्या होता है, सीआरआर प्लस एसएलआर, ये रिक्वायरमेंट्स रहती हैं, ठीक है। ओके, सीआरआर बढ़ेगा, वैसे ये पुराना क्वेश्चन है, हमने अगर आप पीसीएम बैच के स्टूडेंट हैं हमारे तो लेटली जो हम वीडियोस में डाला हमें पीवाईक्यू डिस्कस करते हैं तो वहां पर ये हमने सवाल डिस्कस किया हुआ दो हज़ार बारह तेरह चौदह का भी तो क्वेश्चन है, ये हम ईजी क्वेश्चन है ना, स्ट्रेट फॉरवर्ड, आपको तो आंसर पता होना चाहिए, लेकिन चलो मैं समझा रहा हूँ फटाफट से, ठीक है। रिजर्व रिक्वायरमेंट्स है सीआरआर एसएलआर, तो उसमें अगर सीआरआर बढ़ेगा, है ना, अगर वन अपॉन सीआरआर है ना, सीआरआर बढ़ेगा तो मनी मल्टीप्लायर घटेगा, तो इसने बोला बढ़ाइए, है ना, बढ़ाइए, तो सीआरआर को कम करना पड़ेगा गलत, सैचुरेटेड को कम करना पड़ेगा गलत, उल्टा करना पड़ेगा ना, तो देन पॉपुलेशन आपकी बढ़ जाए आबादी की, तो कोई गारंटी नहीं ना अगर आबादी बढ़े आपकी तो उससे बैंकिंग एक्टिविटी बढ़े, वी जस्ट कांट से, तो बैंकिंग हैबिट बढ़ेगी तो रिजर्व रिक्वायरमेंट्स का आपका असर दिखेगा डायरेक्टली, Economy मल्टीप्लायर बढ़ेगी, तो आंसर सी। UPSC का पास क्वेश्चन है, UPSC ने खुद ही आंसर सी दिया हुआ तो it has to be C, गलत करेगा तो हम UPSC को पकड़ेंगे। Okay, then reference to Indian economy, वो कह रहे हैं कि आप बताइए यहां पर कि कौन से डिमांड पुल इन्फ्लेशन की बात करें, किससे हो जाती है डिमांड पुल इन्फ्लेशन, इनमें से किससे होगी या बढ़ेगी डिमांड, जिसमें डिमांड बढ़े। सर एक्सपेंशनरी पॉलिसीज, सरकार पैसा खर्च कर रही है, यस डिमांड बढ़ेगी, सीमेंट, बजरी, ईंट और लोहे की, यस महंगाई आ सकती है। फिस्कल स्टिमुलस, सरकार ने ऐसा कुछ स्टिमुलस दिया कि अच्छा चलिए बैंक्स को मैंने एक्स्ट्रा पैसा दिया कि बैंक्स कहीं दिवालिया ना हो जाए, तो चलिए आप उधार दीजिए, क्रेडिट दीजिए, हो सकता है। इन्फ्लेशन इंडेक्सिंग वेजेस मेरे हिसाब से होना चाहिए था, अगर जब हम आपकी वेजेस कम हो जाती है, महंगाई बढ़ जाती है, आप वेजेस बढ़ा देते हैं तो आपकी उसके हिसाब से मेरे हिसाब से तो डिमांड बढ़नी चाहिए, लेकिन यहाँ ऑप्शन ही नहीं बनती। And then higher purchasing power, आपकी परचेजिंग पावर इंप्रूव हो जाएगी तो आप और चीजें खरीदेंगे, डिमांड आपकी इन्फ्लेशन बढ़ाएंगे, आप डिमांड पुल करेगी, तो आंसर वन टू थ्री फोर अगर होता बढ़िया मजा आता, लेकिन five rising interest rate, sir interest rate वाली बात मत करना, मेरे हिसाब से तो ये गिव अवे था। इंटरेस्ट रेट अगर आप बढ़ाओगे तो लोगों की जेब से आपका क्या कर रहे हो, आप लोगों की जेब में पैसा कम कर रहे हो, लिक्विडिटी कम कर रहे हो। मेरे मानने में तो ये बिल्कुल ही एंटी इन्फ्लेशनरी होता है, तो पांचवा नहीं होना चाहिए, पांचवा यहां पर नहीं है तो एक ही जगह पांचवा नहीं है, वो वन टू फोर है, तो थ्री चलो ठीक है, इतना UPSC को दे सकते हैं। ओके, एंड देन फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, ये रिसेंटली आरबीआई ने, जैसे मैंने आपको बताया था कि कोविड आया था तो लोगों ने इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी घर बैठे, सडनली जो बीएसई एनएसई में बहुत लोग पहुंच गए। आरबीआई ने कहा कि जो सरकारी जो बॉन्ड्स वगैरह में भी इन्वेस्ट करें जो लोग आरबीआई, तो आरबीआई ने अपना एनडीएसओएम, मैंने आपको ये पढ़ाया हुआ है, हमने रिसेंटली रिवीजन सीरीज की थी, वहां पे भी मैंने दोबारा पढ़ाया था आपको, ठीक है। तो एनडीएसओएम सरकार ने कहा था उससे कर सकते हैं आप, यस that is correct. तो टू टू आपका होना चाहिए। एंड then जो आपका देन उसके बाद देखें कि रिटेल इन्वेस्टमेंट के लिए treasury bills and government of India debt bonds में उधार आप डाल सकते हैं प्राइमरी मार्केट में आके, यस। तो one and two should be correct, ठीक है। तो अगर वन टू थ्री होता हमें बहुत दिक्कत हो जाती सर मुझे, क्योंकि एग्जैक्ट सीडीएसएल की ओनरशिप क्या है मुझे ये तो नहीं, नहीं याद है ना सीडीएसएल की, तो वन एंड टू एंड थ्री नहीं है तो बच गए, वन एंड टू आंसर आ गया, तो इसलिए शायद क्रैक हो जाए हमारा। What a credit, tough question, ठीक है। डिस्कस यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ स्प्रिंकल करके डिस्कस हुआ हो तो मुझे पता नहीं, लेकिन एज सच तो what a credit में अगर मुझे क्रैक करने के लिए अगर इसको मैं ढूंढ रहा हूँ इंटरनेट पे तो मुझे इसका आंसर कहाँ से मिला कि वर्ल्ड बैंक डब्ल्यू एच ओ का कोई खास लेना देना इसमें नहीं है, तो नहीं है तो टू ओनली नहीं होना चाहिए, तो टू यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी, एक ही आंसर बचता है। लेट्स सी कि ये आंसर बनता है कि नहीं बनता। एंड देन उसके बाद देखें अगर सेंट्रल बैंक के फंक्शन देखें, lender of the last resort, ये अनंत बार पढ़ते हैं हम, lender of the last resort, इसका मतलब क्या होता है कि बस कहीं से और उधार नहीं मिल रहा है, मैं दिवालिया हो गया, अब मैं क्या करूं, तो वो सरकार के लिए नहीं होता, सरकार पैसा छाप सकती है ना, तो इसलिए lender of the last resort है सरकार के लिए। आपको देखना ल्यूक्रेटिव लगता है बड़ा कि ये सरकार का भी हो सकता है, टू एंड थ्री ऑप्शन भी दी हुई है, लेकिन ये नहीं होगा आंसर, सिर्फ और सिर्फ जो बैंक्स का टेम्पररी क्राइसिस आरबीआई की वेबसाइट पर भी गिवन है, है ना, ये should not be an issue, ठीक है दोस्तों। तो चलिए Economy के सवाल डिस्कस किए हमने, टू ओनली आंसर भी लगा दिया। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं अगले सब्जेक्ट की तरफ।
Hi everyone, so environment के अगर हम क्वेश्चंस देखें, सो जो पहला क्वेश्चन है that is R two code of practices, it constitutes a tool available for promoting the adoption of. Now this is a question, अगर आपने ये अटेम्प्ट नहीं भी किया तो भी ठीक है, क्योंकि ये न्यूज़ में बहुत ही ऑब्सक्योर एक पार्ट था। तो इसका जो सही आंसर है वो है environmentally responsible practices in electronics recycling industry. ठीक है, आप इसको एक्सक्लूजन से कर सकते थे, है ना, but again it would have been a risky proposition. अगर आपको पता था, आपने पढ़ा हुआ था, देन तो it would have been really easy, right. Now moving on to the next question, so this is regarding copper smelting. ये वाला जो पार्ट है, जैसे स्मेल्टिंग जो प्रोसेस होता है जिसे हम कॉपर के ओर से कॉपर को एक्सट्रैक्ट करते हैं, ये हमने अपने स्पेशली एयर पोल्यूशन वाला जो पार्ट है उसमें डिस्कस करा हुआ है। So they obviously would be producing carbon monoxide into the environment, which is a major air pollutant. जो कॉपर स्लैग है, which is the byproduct of copper, it, uh, is also responsible for leaching of heavy metals. ठीक है, तो ये भी सही है, ये भी सही है, and it also releases sulphur dioxide as a pollutant. तो तीनों ही सही है। So the correct answer is D, right? Then the next question is regarding furnace oil, again from the environmental pollution part, especially ये news में था along with pet coke when both of them were banned, right? So it is a product of oil refineries and इसको power के लिए भी use किया जाता है and it also causes sulfur emissions into the environment. तो इसमें भी जो तीनों की तीनों statements सही हैं, right? अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, ब्लू कार्बन, ये तो बहुत बार हम पढ़ते हैं। It is the carbon captured by oceans and coastal ecosystems, right? तो आंसर नाइनटीन्थ का ए है। देन नेक्स्ट uh, जो क्वेश्चन है, in the nature which of the following is are most likely to be found surviving on a surface without soil, ठीक है। सो इसको आप बेसिकली लिंक कर सकते हैं ऑब्वियसली लाइकिन के साथ, है ना, क्योंकि lichen they are the pioneer species ecological succession में हम पढ़ते हैं कि ये सॉइल के बिना भी ग्रो कर जाते हैं। And in fact mosses, mosses को भी नॉर्मली एसिडिक सॉइल चाहिए होता है, but they can even survive without the soil, right? So the correct answer would be two and three. अब इसमें जो फर्न्स हैं, इनफैक्ट फॉर मॉसेस ये हाइड्रोपोनिक्स uh, मतलब सिर्फ वाटर uh, जो है रहता है उससे भी ग्रो कर सकते हैं, but that is artificial method, that is not found in nature. अगर हाइड्रोपोनिक्स वाला पार्ट होता तो हमारा जो फर्न है वो भी सही uh, हो जाता, बट नॉनदलेस आप इसको इस तरह से भी कर सकते हैं कि लाइकिन और मॉस, कंफ्यूजन रहता है कि क्या सिर्फ लाइकिन है या लाइकिन एंड मॉस है, ठीक है, मतलब बी और सी में कंफ्यूजन हो सकता है, बट आई बिलीव कि इसका आंसर हमारा लाइकिन एंड मॉस दोनों रहेगा, because mosses can also grow without soil and they are found growing without soil in nature only, right. Then next है mosquito repellent, natural mosquito repellent lemon grass. Dengue का ज़माना है तो ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, कॉमन नॉलेज भी है, सो आई होप ये इतना मुश्किल नहीं रहा होगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फूड चेन, आपको बताना है प्राइमरी प्रोड्यूसर्स कौन से होते हैं फूड चेन इन ओशंस में। अब cyanobacteria we all know, blue blue green algae, जब भी हम एक्वेटिक इकोसिस्टम्स डिस्कस करते हैं हम प्रोड्यूसर्स के तौर पे मेनली जो डिस्कस करते हैं वो साइनोबैक्टीरिया को ही करते हैं, है ना, और डायटम्स भी। सो, इसका साइनोबैक्टीरिया और डायटम्स तो you are sure. Copepods they are a type of you know marine animals which feed on the crustaceans, ये भी हमने कभी लेक्चर में ना ऐसे डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। सिंस हमें दो ही बताने हैं आंसर में, दो जैसे टू एंड थ्री होगा या वन एंड टू होगा, तो इसमें ऑप्शन या बहुत ईजीली आंसर मार्क कर सकते हो, that is two and three. Copepods you are sure कि वो नहीं होते हैं, वो कार्निवोरस हैं, राइट। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following animals, hedgehog, marmot, pangolin. To reduce the chance of being captured by predators, which of the above organisms they roll up and protect their vulnerable parts, है ना।
सो हेजहॉग हमें पता है तीनों ही मैमल्स हैं। Marmot is a type of a squirrel, right. Pangolin भी बहुत न्यूज़ में रहा है, Chinese pangolin, Indian pangolin, in fact आपने उसकी रोल्ड अप पिक्चर्स भी देखी हुई न्यूज़पेपर्स में आती रही हैं। सो इसका जो आंसर है हेजहॉग और पैंगोलिन है, that is 1 and 3, right. Then the next question is New York declaration on forest के ऊपर। अब ये क्वेश्चन है जिसके ऊपर लिटरेचर बहुत ही कम अवेलेबल था, one of the tough questions I would say of environment. Uh, इसका जो आंसर है that is 1, 2 and 4। पहली बार endorse United Nations climate summit में किया गया था। The idea was to end the loss of forest, ठीक है, ये भी स्टेटमेंट सही है। लीगली बाइंडिंग नहीं है, ये वॉलेंट्री है, नॉन बाइंडिंग एक अग्रीमेंट है, and it is endorsed by governments, big companies and indigenous communities, so that is also correct. India was one of the signatories at its inception, this is not correct, right? Okay, so the answer would be A. Then next question है magnetite particles suspected to cause neurodegenerative problems are generated as an environmental pollutant from which of the following? देखो ब्रेक्स ऑफ मोटर व्हीकल से निकलता है, फ्रिक्शन, इंजन्स भी जो थोड़े पुराने हो जाते हैं उनसे निकलता है, पावर प्लांट से निकलता है। I am not sure about these two options, so for now I have marked this as 1, 2 and 4. अगर मुझे लिटरेचर मिलेगा तो I would definitely update this answer, but according to me 1, 2 and 4 should be the, uh, correct answer. Again a question, if you have read about it then it would have been easy. अगर आपने थोड़ा बहुत, uh, जैसे मोटर व्हीकल्स, मोटर, uh, uh, इंजन्स के बारे में पढ़ा है तो आपको पता है magnetite particles are released from there, ठीक है। सो थोड़ा बहुत उससे आप लिंक कर सकते हो, but again question which is on the tougher side. Then the next question is regarding filter feeder. Filter feeder होते हैं, uh, जो पानी लेते हैं मरीन ऑर्गेनिजम्स और they take up the nutrition and then they release the water again into the environment. So that is they have, uh, you know filtration mechanisms, um, uh, type of nutrition, ठीक है। अब इसमें मोस्टली ना हमने, uh, इनमें से if you look at the options, pelican तो नहीं होगा, है ना, बर्ड है, कैटफिश, ऑक्टोपस, ऑयस्टर हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है oyster. So again a bit of guess work, but you could have, uh, gotten confused with catfish because fish, fishes में, uh, जो है ये मैकेनिज्म काफ़ी देखने को मिलता है, बट नॉनदलेस इसका आंसर ऑयस्टर है। देन, uh, नेक्स्ट क्वेश्चन है weathering of rocks is the main source of, uh, release of nutrient to enter the, uh, cycle in which of the following geochemi-, biogeochemical cycles. So carbon और नाइट्रोजन तो नहीं है, फॉस्फोरस और सल्फर दोनों में ही वेदरिंग ऑफ रॉक्स रहता है, लेकिन जो सल्फर है उसका जो रिजर्वॉयर है वो एटमॉस्फेयर में भी है, लेकिन फॉस्फोरस का, अ, सिर्फ वेदरिंग ऑफ रॉक्स है। सो इसका आंसर जो है वो फॉस्फोरस साइकिल होगा।
देन नेक्स्ट है डेट्रीवोर्स। देखो डेट्रीवोर्स वाला आपको पता है जो डीकम्पोजर्स होते हैं, जो ब्रेक डाउन करते हैं, एग्जिस्ट uh, करते हैं फूड चेन में, एक तरह से रिसाइकलिंग ऑफ न्यूट्रिएंट्स में हेल्प करते हैं। सो डेट्रीवोर्स अर्थवॉर्म्स तो सभी को पता होता है डेट्रीवोर्स है, इवन वुड लाइस या wood louse. Millipedes are also related to that class only, है ना। अब देखो वन एंड फाइव तो पक्का ही है ऑप्शन, है ना, टू नहीं है, फोर नहीं है। सी हॉर्सेस हमने जब सी काउ वगैरह पढ़ते हैं तो उसके साथ सी हॉर्सेस भी पढ़ लेते हैं ना। So these are the ones which are not detritivores for sure, है ना, इवन नॉट जेलीफिश। तो टू और फोर ऑप्शन नहीं है, तो टू और फोर कहाँ पे नहीं है? So the answer is C, ठीक है, ये गलत मार्क किया हुआ है। The answer is C, that is one, three and five, right. Okay, then moving on to the next question, carbon carbon metric. इसका सही आंसर है assessing the carbon footprint of building operations around the world, ठीक है। एंड फाइनली जो हमारा Environment का लास्ट क्वेश्चन है, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कौन सी स्पीशीज़ बनाती है? Cnidarians we all know, corals, है ना, फंजाई का भी आपने सुना हुआ है, लाइकेंस, है ना, फंजाई और एल्गे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप्स। सो प्रोटोजोआ भी अगर if it is not obvious but आप uh, याद कर सकते हो कि प्रोटोजोन्स भी बहुत सारी डिफरेंट स्पीशीज़ के साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में देखे जाते हैं। सो, इसका भी जो हमारा सही आंसर है that is D, right. So this was regarding the environment part. कुछ क्वेश्चंस थे जो काफ़ी ट्रिकी थे, बट बाकी जो क्वेश्चन थे आप अप्लाइड नॉलेज से कर सकते थे। And again we would be coming up with detailed solutions soon.
तो आइए अब डिस्कस करते हैं History के क्वेश्चंस के बारे में। देखिए, History अगर मैं ओवरऑल बात करूँ तो काफ़ी डिफिकल्ट साइड पे थी, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चंस ऐसे थे जो आप पढ़ के नहीं जाते कि आपको जो स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स हैं, एन सी ई आर टीज़ उसमें नहीं मिलेंगे, और जो आप बेसिक मटेरियल तैयार करते हैं उसमें भी ये आप नहीं पाएंगे। और ज़्यादातर क्वेश्चन वो स्टैटिक पार्ट से हैं, कोई भी क्वेश्चन ऐसे नहीं थे कि जो करंट रेलेवेंस में से पाए, अ, हुए हैं आपके पास। अगर हम ओवरऑल बात करें तो अराउंड सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस हम कह सकते हैं कि ईजी टाइप थे, आप, अ, अटेम्प्ट कर सकते थे बहुत आसानी से। अराउंड सिक्स टू सेवन क्वेश्चंस इंटरमीडिएट हम कह सकते हैं, और अराउंड सेवन क्वेश्चंस आप कह सकते हैं कि वो डिफ़िकल्ट साइड पे थे, जिनको अटेम्प्ट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था। अगर आपको उस चीज़ के बारे में पता है तभी आप उसको बहुत आसानी से अटेम्प्ट कर पाएंगे। सो ओवरऑल अगर हम बात करें तो टोटल ट्वेंटी क्वेश्चंस थे हमारे History के। अगर आप सही से परफॉर्म करके आए हैं तो आपको अराउंड टेन क्वेश्चंस, टेन से ट्वेल्व क्वेश्चंस ठीक होने चाहिए अगर आपको इस कट ऑफ को क्लियर करना है। अगर किसी भी बच्चे के टेन क्वेश्चंस तक ठीक हैं या ट्वेल्व क्वेश्चंस ठीक हैं तो वो सही, काफ़ी सही परफॉर्म करके आए हैं। जो आपका सबसे पहला क्वेश्चन है कि विच, अ, ये क्वेश्चन है जो with reference to the Chausath Yogini temple which is situated near Morena. इसको क्यों पूछा गया है कि क्यों, क्योंकि जो हमारी पुरानी, अ, पार्लियामेंट है जिसको अब, अ, दोबारा से रिकंस्ट्रक्ट किया जा रहा है, तो जो पुरानी पार्लियामेंट है उसकी इंस्पिरेशन इस टेम्पल से ली गई थी, तो उसकी वजह से ये क्वेश्चन पूछा गया था। यहाँ पर अगर आप सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं तो यहाँ पर दिया गया है that it is the only circular temple which is built in India. तो देखिए जितने भी योगिनी टाइप के टेम्पल्स हैं वो सभी ऑलमोस्ट सर्कुलर शेप के हैं, तो ये एक तरह से एब्सोल्यूट स्टेटमेंट है। अगर आपको क्वेश्चन नहीं भी आता था तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते थे कि सिर्फ एक अकेला ऐसा टेम्पल नहीं होगा जो सर्कुलर होगा, तो सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, तो उससे ही आप सभी अपने स्टेटमेंट्स को, ऑप्शंस को एलिमिनेट करके इस आंसर तक पहुंच जाएंगे। तो इसको हम इजी की कैटेगरी में रखेंगे, इवन दो चाहे ये क्वेश्चन आपको आता हो या ना आता हो। उसके अलावा जो दूसरा क्वेश्चन है ये सबसे इजी क्वेश्चन है आपके पेपर का, क्योंकि अभी ढोलावीरा को हाल ही में नेशनल वर्ल्ड हेरिटेज साइट की तरह वहाँ पर नॉमिनेट किया गया था, उसको सिलेक्ट कर लिया गया था। तो यहाँ पर पूछा गया है कि चार शहर दे दिए गए हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के, तो उनमें से किसके पास एक बहुत अच्छा वाटर हार्वेस्टिंग मैनेजमेंट सिस्टम था, तो उसका आंसर बहुत ईजी था जो कि है ढोलावीरा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जो अगला क्वेश्चन था ये थोड़ा इंटरमीडिएट टाइप का कह सकते हैं। उसके पीछे कारण क्या है, तो ये कहते हैं in the first quarter of the seventeen century, मतलब कि 1600 से लेकर 1625 तक फर्स्ट क्वार्टर में कौन कौन सी ऐसी फैक्ट्रीज हैं जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा वहाँ पर लगाई गई थी। क्योंकि सबसे पहले जो बरोच है ये आप पढ़ते हैं कि this was the factory which was establish in the year 1623। उसके अलावा जो नेक्स्ट है चायकोला, वो अराउंड 1700 1750s के आसपास उसमें फैक्ट्री लगाई गई थी। तो आप इस दोनों से ही ऑप्शन एलिमिनेट करके अपना आंसर तक पहुंच जाएंगे। देखिए फर्स्ट आपको पक्का आता होगा कि आंसर या तो ए होगा या बी होगा, क्योंकि सी एंड डी में ए ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर आप शायद तुक्का मार के आएंगे, क्योंकि जो सेकंड है चायकोल ये आपको शायद ना आता हो। तो ये भी एक तरह से हम 50% कह सकते हैं कि आप तुक्का लगाएंगे तो आप या तो ए लगाएंगे या बी। जो इसका सही आंसर है वो है ए वन ओनली। उसके बाद अगर हम बात करें कि गुप्तास के डिक्लाइन के बाद कौन कौन सी पॉकेट्स में कौन कौन से प्रोमिनेंट वहां पर रूलर्स आ गए थे, ये पूछा गया है कि from the decline of Guptas until the rise of Harshavardhana कौन कौन से आगे रूलर आए। तो आपके पास छः आगे डायनेस्टीज दी गई हैं। आप बहुत आसानी से अगर आपने गुप्ता एम्पायर के बारे में पढ़ा है तो आपने देखा होगा कि गुप्ता एम्पायर सिमट के सिर्फ मगध पाटलिपुत्र के आसपास रह गए थे। तो ये जो फर्स्ट ऑप्शन है गुप्तास ऑफ मगध, ये ऑप्शन आपका पक्का है, तो आपका सी एंड डी सीधा एलिमिनेट हो जाएगा। और उसके बाद अगर आपने गुप्ता एम्पायर के बारे में पढ़ा है तो आपको पता होगा कि मौखारीज आए थे, पुष्यभूतिज आए से आए थे, तो इससे बहुत ही आसानी से आप अपना बी ऑप्शन तक पहुंच जाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन, तो ये कहते हैं कि जो पोर्टुगीज राइटर है न्यूनिज, उन्होंने अपनी बुक में किस तरह से विजयनगर एम्पायर में जो वुमेन है उनके स्टेटस के बारे में क्या लिखा है। तो उसमें ये कहते हैं कि वो रेसलिंग कर सकती थी, एस्ट्रोलॉजी, अकाउंटिंग और सूथसेइंग। सूथसेइंग का मतलब होता है कि स्टोरी टेलिंग। तो उस हिसाब से ये थोड़ा आप कह सकते हैं कि इंटरमीडिएट टाइप का ये क्वेश्चन है, क्योंकि एक तो ये एनसीईआरटीज में कवर नहीं है, हमने जो टेक्स्ट बुक्स हैं एनसीईआरटीज उसमें भी देखा, तमिलनाडु के एनसीईआरटी में भी देखा, उसमें ये सीधा फैक्ट नहीं है। पर अगर आपने थोड़ी बहुत डिटेल्ड रिसर्च की हो इस विजयनगर एम्पायर के वुमेन के स्टेटस, स्टेटस के ऊपर, तो ये सीधी की सीधी लाइनें आपको मिल जाएंगी कि ये चारों ही जो प्रोफेशंस हैं वो वुमेन के द्वारा प्रैक्टिस किए गए थे। तो वो डी है answer, all of the above. उसके बाद अगर हम बात करें कि जो मंडपपल्ली है वो जो आंध्र प्रदेश का एक रीजन है, उसमें एक जगह है, उसको उसके रिगार्डिंग चार स्टेटमेंट्स दी गई थी। देखिए जो सबसे पहला आपका स्टेटमेंट है कि पिंग, Pingali Venkayya design the tricolour Indian national flag here. देखिए यहाँ तक ये जो फैक्ट है वो सही है कि उन्होंने ही इंडियन फ्लैग को डिज़ाइन किया था, पर उन्होंने इस जगह पर नहीं किया था। ज़्यादातर बच्चे इस स्टेटमेंट को सही करके आएंगे, पर जो सही स्टेटमेंट है वो ये है कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने इस जगह के ऊपर जो हमारा नेशनल एंथम है जनगण मन, उसको बंगाली से इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। So C is the right option. बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस आपको छोड़ के आने हैं पेपर के अंदर जिनके बारे में आपको आइडिया नहीं है, अंदाज़ा नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है, क्योंकि आप जब भी आप आईवीसी पढ़ते हैं इंडस वैली, तो उसमें जब आप बुर्जा होम पढ़ते हैं तो आपको करवाया जाता है कि यहाँ पर डॉग बरियल्स मिले थे। तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट गलत होगी, उससे आपका A and B options cut out हो जाएंगे। गणेश्वर आपने किया होगा कि राजस्थान में ये एक जगह है खेतरी माइंस के पास, तो वहाँ से क्योंकि गणेश्वर गणेश्वर एंड जोधपुर कल्चर के नाम से आपको करवाया जाता है, तो यहाँ पर कॉपर आर्टिफैक्ट्स मिलेंगे, ये आपको पता होगा। सो थ्री तो पक्का ही है। और चंद्रकेतुगढ़, वहाँ पर टेराकोटा आर्ट्स बहुत फेमस हैं अराउंड द सुंगा डायनेस्टी, तो ये भी आपको चीज़ आती होगी। So D two and three are the right options. अगर आपको ना भी आता तो फर्स्ट को एलिमिनेट करके आप इन दो में बाद में तुक्का लगा सकते थे। उसके बाद बात करते हैं तो ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन है, उसके पीछे कारण क्या है। देखिए एक तो सबसे पहले ये कि जो मोहम्मद बिन तुगलक नहीं थे जिनके टाइम में तैमूर जी ने रेड की थी, सॉरी जी मैंने लगा दिया, तो इसका जो सही है वो है मोहम्मद शाह तुगलक। ये फिरोज शाह तुगलक के बाद इन्होंने रूल किया था मोहम्मद शाह तुगलक ने, उसके टाइम पीरियड के दौरान तैमूर ने इंडिया को इन्वेड किया था, तो ये ऑप्शन गलत हो गया सेकंड। एंड अगर हम थर्ड ऑप्शन की बात करें, जो वास्को डी गामा है, he came to India in the year around 1498, और जो देवा राया टू है उनका जो टाइम पीरियड है रूलिंग का वो रफली 424 से लेके 446 तक है। तो आप देख सकते हैं कि उनके टाइम पीरियड के दौरान तो ये नहीं आ सकते, तो ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। जो आंसर है वो है ए वन ओनली, कि चंगेज़ खान इंडिया में इल्तुतमिश के टाइम पे उसने इन्वेड करने की कोशिश की थी, जब ख्वाज़रिम प्रिंस यहाँ पर वहाँ पर यहाँ पर आके हमारे इंडिया में उसने रहने की कोशिश की थी जब वो भगौड़ा हो चुका था। तो देखिए जो हमने थर्ड ऑप्शन किया अभी के लिए, जब पेपर के बाद के सिनेरियो में जो ये जो पूरे ईयर्स हैं उनको याद करना बहुत ईजी है, पर पेपर के अंदर ये सब चीज़ें नहीं आ जाती, बहुत सारा प्रेशर है और क्वेश्चंस की भी टेंशन रहती है, तो ये भी क्वेश्चन एक तरह से डिफिकल्ट ही माना जाएगा। आपको ये पक्का आता होगा कि ये फर्स्ट ऑप्शन एकदम सही है, तो आप ए एंड बी ऑप्शंस में बच जाएंगे, तो आप बाद में तुक्का लगा सकते हैं कि ए होगा या बी होगा।
उसके बाद अगर हम थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन के ऊपर चलें तो सेंट फ्रांसिस जेवियर के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। एनसीईआरटीज में इनके बारे में थोड़ा बहुत कवर्ड है, पर इतना डिटेल में नहीं है जितना यहाँ पर पूछा गया है। फर्स्ट ए ऑप्शन एकदम सही है that he was one of the co founders of the Jesus order. उसके अलावा जो इनके डेथ के बारे में लिखा गया है that he died in Goa, तो ये ऑप्शन गलत है, ही डाइड इन चाइना। वहाँ पर ये मिशनरी के काम से गए थे, उस टाइम पीरियड के दौरान इनकी डेथ हो जाती है। और अगर हम थर्ड ऑप्शन की बात करें तो ये सही है कि उनकी याद में हर साल वहाँ पर फेस्टिवल किया जाता है। So one and third option are correct and C is the right option. उसके अलावा अगर हम बात करें कि एंशिएंट इंडिया की अगर हम History की बात करते हैं तो वहाँ पर हमारे को दो हेरिटेंस टाइप के हिंदू लॉ ऑर्डर मिलते हैं, जो कि है मितकसारा और दयाबागा। फर्स्ट ऑप्शन गलत इसलिए है कि मान लीजिए जो बंगाल की साइड है उसमें हम ये जो इनहेरेंट इनहेरिटेंस का जो हिंदू कोडिफाइड लॉ है उसको हम दयाभागा कहते हैं, और अगर हम नदरन बेल्ट की बात करें तो इसी सेम लॉ को वहाँ पर मितकसारा कहा जाता है। तो ये इसका इस तरह से कोई डिफ्रेंसिएशन नहीं है कि मितकसारा को हम अपर कास्ट के लिए यूज़ करते हैं या फिर दयाभागा को हम लोअर कास्ट के लिए यूज़ करते हैं। तो ये ऑप्शन सीधा ही गलत हो जाएगा और उससे क्या है कि ए एंड सी ऑप्शंस आपके एलिमिनेट हो जाएंगे और आप बचेंगे बी एंड सी के पास साथ। उसमें जो आपका सेकंड ऑप्शन है वो एकदम सही है कि मितकसारा सिस्टम के अंदर जो बेटा है वो बाप के जीवन काल के दौरान ही एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में या पूरी प्रॉपर्टी में अपना हिस्सा ले सकता है, बल जबकि अगर हम दयाभागा सिस्टम की बात करें तो सिर्फ after the death of his father can sons claim the share of their property. So C B is the right option, two only. उसके बाद अगर हम बात करें फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन, तो ये हम कह सकते हैं इंटरमीडिएट लेवल का क्वेश्चन है। अगर आपने देव भवभूति जी के बारे में पढ़ा है तो आपको पता होगा कि ये स्टोरी राइटर थे, प्ले राइटर थे, और बाकी चीज़ें शायद बाकी दो नाम आपने ना पढ़े हों, तो B is the right option which is playwrights. उसके बाद quite an easy question from modern India, तो ये एक्ट्स के ऊपर क्वेश्चन है। सबसे जो पहली स्टेटमेंट है तो ये कहते हैं अगर आपने ये स्टेटमेंट ना भी पढ़ी हो, इस एक्ट के बारे में आपको ना भी अंदाजा हो, तो देखिए यहाँ पर ये कह रहे हैं granting voting rights to all the women above the age of 21। तो देखिए उस टाइम पीरियड के अंदर मेन को, सभी मेन को भी अधिकार नहीं था, सिर्फ पर्टिकुलर उन पर्सन्स को अधिकार था जिनके पास स्पेसिफिक उतनी प्रॉपर्टी थी और जो इतना टैक्स भरते थे। तो देखिए इतनी एब्सोल्यूट स्टेटमेंट ये पक्का गलत हो गई, तो ए वन ओनली और B C both one and two ये सीधा गलत हो जाएंगे। और जो दूसरी स्टेटमेंट है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के हिसाब से वुमेन को रिजर्व सीट्स मिली थी, तो ये ऑप्शन सही है। So sorry B two only is the right option. उसके बाद अगर हम बात करें तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि एट्थ अगस्त 1942 को किस नाम से याद किया जाता है, तो इस दिन ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के द्वारा क्विट इंडिया रेजोल्यूशन को अडॉप्ट कर लिया गया था। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ये आपको सही करके आना चाहिए था। उसके बाद अगर हम फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन पे बात करें कि सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन, मेरे को खुद को अंदाज़ा नहीं था कि ये महात्मा गांधी जी के द्वारा लिखी गई है किताब, मेरे को लग रहा था कि बाल गंगाधर तिलक इसका आंसर होगा।
तो अगर आपको ये नहीं आता तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम महात्मा गांधी जी को बहुत डिटेल में वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर इतनी डिटेल के बाद भी आपसे ये फैक्ट छूट गया है, मतलब कि ये ज़्यादातर कोई बच्चों को नहीं आता होगा। उसके बाद अगर हम बात करें कि with reference to medieval India की कौन सी चीज़ असेंडिंग ऑर्डर में क्या पहले आएगी और लास्ट में क्या है, तो देखिए जो सूबा होता है वो है आपका प्रोविंस, जैसे बंगाल का प्रोविंस हो गया, पंजाब प्रोविंस हो गया। उसके बाद अगर हम सरकार की बात करें तो ये है डिस्ट्रिक्ट, और अगर हम परगना की बात करें तो इसको आप एक सिटी की तरह जान सकते हैं। तो क्वेश्चन है आपने असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है इन टर्म्स ऑफ साइज। तो असेंडिंग मतलब छोटा सबसे पहले, फिर लास्ट में सबसे बड़ा, तो सबसे छोटी सिटी होगी, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आएगा, फिर लास्ट में आएगा आपका प्रोविंस। तो ये होगा इसका आंसर। अगर आपको नहीं भी आता था तब भी आप अपनी कॉमन सेंस को यूज़ करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे। अगला सीधा टेक्स्ट बुक क्वेश्चन है कि कौन से सेक्रेटरी थे हिंदू फीमेल स्कूल के, जिसको बाद में बेथ्यून फीमेल स्कूल के नाम से चेंज कर दिया गया। तो इसका आंसर है Ishwar Chandra Vidyasagar, C is the right option. अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इजी है, तो इसमें कहते हैं ये तीन नाम आप बार बार पढ़ते हैं जब भी हम इंडियन नेशनल आर्मी के बारे कंटेक्स्ट के बात करते हैं। तो इसमें नवाज खान, प्रेम कुमार सहगल और गुरबख्श सिंह ढिल्लों ये किस किस चीज़ के साथ जुड़े हुए थे। So the answer is officers of the Indian National Army. So D is the right answer. उसके बाद अगर हम फोर्टी एथ क्वेश्चन की बात करें तो उसमें स्टेटमेंट दी गई है, आपने बताना है कौन सी सही है कौन सी गलत है। So the Nizamat of Arcot was from the Hyderabad state, काफ़ी सही चीज़ है। अगर आपको ना भी अंदाज़ा हो तो आपको पता होना चाहिए कि जो निज़ाम थे वो हैदराबाद को ही बिलोंग करते थे, तो आप कॉमन सेंस से भी इस चीज़ को सॉल्व कर सकते थे। उसके अलावा कि Mysore kingdom emerge from the Vijayanagar empire, तो ये भी एकदम सही स्टेटमेंट है। अगर आप इन दोनों को ही सही कर लें तो आप सीधा एक ही आंसर पे पहुंचेंगे जो कि है ए वन एंड टू। जो रोहिल रोहिलखंड किंगडम है वो गलत है, वो अहमद शाह दुरानी के द्वारा नहीं बल्कि मोहम्मद अली खान के द्वारा वहाँ पर उसको बनाया गया था। तो ये A is the right option and third option is incorrect. उसके बाद अगर हम बात करें फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन, तो ये कहते हैं which of the following statements is correct. तो काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन है क्योंकि आप अजंता केव्स के बारे में तो पढ़ते हैं पर आप ये नहीं पढ़ते कि इसको किसके जॉर्ज के अंदर बनाया गया है। तो ए ऑप्शन एकदम सही है, काफ़ी फैक्चुअल ये क्वेश्चन है। अगर आपने कभी गलती से पढ़ लिया हो तभी आप इसको आंसर कर सकते हैं कि it lies in the gorge of Waghora river. उसके अलावा अगर आप अपनी कॉमन सेंस चलाएं तो आप ये कह सकते हैं कि सांची स्तूपा ये नहीं हो सकता कि किसी गॉज के अंदर हो, तो आप इसको गलत मार्क कर सकते हैं और उसके साथ साथ अमरपति स्तूपा को गलत मार्क कर सकते हैं, तो आप लास्ट में ए एंड सी में बच जाएंगे। पर वहाँ पर पेपर के अंदर इतना संतुलन रखना, इतना पीस ऑफ माइंड रखना वो बहुत डिफिकल्ट होता है। तो ये अगर क्वेश्चन आप छोड़ के आए हैं तो आपने सही काम किया होगा। उसके अलावा जो आपका History का लास्ट क्वेश्चन है ये थोड़ा आप कॉमन सेंस से सॉल्व कर सकते थे। उसके पीछे कारण क्या है, तो ये कह रहे हैं कि international mother language it is declared by UNICEF. देखिए यूनिसेफ चिल्ड्रन के लिए काम करता है, उनके एजुकेशन के लिए काम करता है, तो ये ऑप्शन गलत होने की प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है। And in real it is declared by UNESCO, sorry yes it it is declared by UNESCO.
तो ये पहली आपकी स्टेटमेंट गलत होगी, ए गलत है, बी वन एंड टू गलत हो गया। जो सेकंड स्टेटमेंट है, अब आप अपने कॉमन सेंस से सोच सकते हैं कि हाँ, कि डिमांड फॉर बांग्ला तो उठी ही होगी क्योंकि एक पूरा हिस्सा पाकिस्तान का यहाँ पर था ईस्ट इंडिया में। सो सी, बी जो सेकंड ऑप्शन है it is correct and the right option is B two only. तो ये थे टोटल बीस के बीस क्वेश्चन जो आपके History से थे। काफ़ी डिफिकल्ट थे, अगर आप अराउंड टेन से ट्वेल्व सॉल्व कर पा रहे हैं वहाँ पर पेपर में जाके तो आप सही अपने राह पर हैं। So this was all, thank you so much.
Geography के सॉल्यूशंस का डिस्कशन करते हैं। तो बहुत ही ब्रीफ में I want to talk about कौन सा क्वेश्चन सही है, कौन सा ऑप्शन सही है, सो दैट आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए कि आपने पेपर कैसा अटेम्प्ट किया है। Will come up with the detailed solutions in some time. तो क्वेश्चन नंबर 51, किस तरह से पर्माकल्चर फार्मिंग डिफरेंट है from the conventional chemical farming? Question on a tougher side, right? यदि आपको नहीं पता है तो इस क्वेश्चन को आप डेफिनेटली जो है स्किप कर सकते थे, it's okay, it's not an easy question. तो अगर मैं इसको सॉल्व करने की भी कोशिश करूं तो कुछ कीवर्ड्स हैं हमारे पास। कीवर्ड्स कैसे हैं? फॉर एग्जाम्पल अगर आप फोर्थ क्वेश्चन में देखेंगे, it says practice of mulching is very important in permaculture. So basically जब भी आप पर्माकल्चर की बात करते हो तो mulching is practised as a rule, right? And this is not necessary for the conventional chemical farming. तो फोर्थ तो आपको डेफिनेटली पता होना चाहिए, करेक्ट है अगर आप ये क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। This could have been the first keyword जिससे आपने क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू किया। Why so? हमें कीवर्ड्स क्यों ढूंढने चाहिए थे इस क्वेश्चंस में? क्योंकि आप देखोगे कि बहुत ही मिनिमल से जो है ऑप्शंस यहाँ पे दिए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि कोई ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव या 1 2 3 एंड एवरीथिंग, बहुत ही स्पेसिफिक ऑप्शंस हैं। तो ऐसे स्पेसिफिक ऑप्शंस में आपको कीवर्ड्स ढूंढने चाहिए। So fourth, fourth question could have been your first keyword. तो जैसे ही आपने फर्स्ट फोर्थ, uh, पॉइंट को क्लिक किया तो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा आइदर आपका आंसर बी है या फिर C, right? Now you'll have to check on 1, 2, 4 and 4 only, मतलब आपको 1 और 2 में से चेक करना है। तो 1 और 2 में से जब आप चेक करोगे, again the first option becomes very important. Permaculture और monocultural farming practices are poles apart, ये दोनों ही डिफरेंट प्रैक्टिसेस हैं। तभी आप देखोगे it says permaculture farming discourages monocultural practices, लेकिन कन्वेंशनल केमिकल फार्मिंग में कह रहा है कि monoculture practices are predominant. Definitely वहां पे तो प्रॉब्लम ही यही है कि मोनोकल्चरल प्रैक्टिसेस जो है बहुत ही ज्यादा प्रीडोमिनेंट है, इसीलिए तो पर्माकल्चर को लाया जा रहा है सो दैट ये जो मोनोकल्चर प्रैक्टिसेस हैं कहीं ना कहीं उनसे हम आगे बढ़ सकें। तो ये कुछ दो आपके कीवर्ड्स हो सकते थे। द मोमेंट यू न्यू कि फर्स्ट आपका भी करेक्ट है तो आंसर अपने आप 1, 2 एंड 4 हो जाता। लेकिन it's okay if you haven't marked it, बहुत ही ईजी सवाल नहीं है। I will come up with the detailed solutions as well. फिलहाल हम बस ऑप्शंस की तरफ जाते हैं।
नेक्स्ट अगर आप क्वेश्चन देखो, पाम ऑयल से एसोसिएटेड क्वेश्चन है। पाम ऑयल बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, डेफिनेटली आपने उसके बारे में पढ़ा होगा। The only catch that was there here is कि क्वेश्चन कहता है palm oil tree is native to South East Asia. The keyword is native. Native का मतलब क्या है, वहीं पे उसके ओरिजिन की बात हो रही है। क्वेश्चन ये नहीं कहता कि पाम ऑयल जो है वहां पे होता है या नहीं होता है, पाम ऑयल ट्री वहां पे होते हैं या नहीं होते हैं। Question says it is native to South East Asia, तो आपको उस जगह आपको करेक्ट करना है जहां पे ये ओरिजिनली पाया जाता है, जहां का ये नेटिव है। तो यहां पे first option was the keyword that इसके हिसाब से it is native to South East Asia, लेकिन पाम ऑयल ट्री नेटिव है वेस्ट अफ्रीका के, right. So this could have been one point जो आप सही आंसर कर सकते थे। बाकी आप देखोगे लिपस्टिक के लिए यूज होता है, परफ्यूम्स के लिए यूज होता है, बायोडीजल के लिए यूज होता है। यस, लिपस्टिक्स में कलर ज्यादा देर रहता है इसकी तरफ से अगर आप पाम ऑयल यूज करो, परफ्यूम्स में फ्रैग्रेंस बहुत अच्छी होती है, और बायोडीजल के बारे में तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता ही है। तो द मोमेंट आपका फर्स्ट क्वेश्चन गलत हो जाता, फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाता, तो आपका the only option left would have been two and three only. तो यहाँ पे कीवर्ड्स ढूंढना इंपॉर्टेंट है। हमेशा ही हम यही बताते हैं कि आप डेफिनेटली कीवर्ड्स को ढूंढिए। Question number 53, specific map based question. शायद हम मैप बेस्ड क्वेश्चन में इंटरनेशनल या लेट्स से इंटरनेशनल प्लेसेस को ढूंढते हैं या कुछ ऐसी चीजें ढूंढते हैं ना। This was one very specific question. Now the question says कि इंडस रिवर सिस्टम में चार रिवर सिस्टम्स की बात हो रही है। इन चार रिवर्स में से तीन रिवर्स जो हैं एक रिवर में मिलती है and then that particular river meets Indus. तो बहुत ही सेपरेट, uh, मतलब लेट्स से डायरेक्ट आंसर होना चाहिए था इसका। एंड यहाँ पे वो चीज़ होगी जो मैं हमेशा बोलती हूँ, keep on watching the maps again and again. उससे क्या होता है, आपकी फोटोग्राफिक मेमोरी बनती जाती है एंड एग्जाम में जब आपको एग्जैक्ट स्टेटमेंट नहीं आता, फोटोग्राफिक मेमोरी से भी आप आंसर करते हैं। यही एक रीजन है कि आपको हम हमेशा कहते हैं सेम सेट ऑफ पेपर्स को, सेम सेट ऑफ नोट्स को आप बार बार पढ़िए so that everything gets jotted down in your photographic memory and exam में वो चीज़ें आती हैं। सो आपका आंसर क्या है, Sutlej. So basically Ravi, Chenab and Jhelum ये मिल जाती है सतलुज में, which eventually mixes with Indus. ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं ना। ये जो इंडस वाला सवाल है, it was a fairly okay medium based question. अगर आपने मैप्स ठीक से पढ़े हैं, you should have been able to solve it, right. Palm oil वाले में अगेन डिपेंड्स अपॉन आपने किस तरह से पढ़ाई की है, but fifty third was definitely one question जो आपको आना चाहिए था। Now fifty fourth question, fifty fourth question was a very easy question अगर आपने लेक्स पढ़ी हैं। अगर आपने लेक्स नहीं पढ़ी हैं then it would have been a difficult question. जैसे कि चार चीजें दे रहा है यहाँ पे, दिदवाना, Kuchaman, Sargol and Khatu. So ये बेसिकली राजस्थान की सेलाइन लेक्स है, राइट? सो डिपेंडिंग अपॉन कि आपने लेक्स वाला टॉपिक पढ़ा था या नहीं, you could have answered this question. If not, we can move on to the next question. अब ट्रिकी क्वेश्चन फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन कहता है which of the above rise from Eastern Ghats. अब अगर आप एनसीईआरटी देखोगे, एनसीईआरटी आपको उन रिवर्स की लिस्ट देती है which flow from Eastern Ghats. बहुत सारी ऐसी रिवर्स हैं जो ईस्टर्न घाट्स की तरफ जो है फ्लो करती हैं, लेकिन वो उनका ओरिजिन या उनका राइज नहीं है ईस्टर्न घाट से। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा ट्रिकी था बिकॉज यहाँ पे आप गलती क्या कर सकते थे, अगर आप एनसीईआरटी देखो तो ब्राह्मणी और सुबर्णरेखा ऐसी लेक्स हैं जो कि they move from Eastern Ghats, तो शायद आप ये दोनों आंसर मार्क कर सकते थे, लेकिन क्वेश्चन क्या है, वो रिवर्स जो राइज करती है ईस्टर्न घाट्स से, तो आपका इसलिए आंसर क्या है, two and four, Nagavali and Vamsadhara, right. तो ये एक कीवर्ड था जिसका आपको ध्यान रखना है। तो द आइडिया बीइंग, आपने इस बार पेपर दिया है या आप में से ऐसे भी कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने पेपर नहीं दिया है, द थिंग बीइंग आपको क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा ध्यान से पढ़ना जरूरी है, ये गलती डेफिनेटली हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Yes, So next question said the Global Ocean Commission grants licenses for seabed exploration and mining in international waters. थोड़ा सा भी अगर आपने करंट अफेयर्स फॉलो किया है तो इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी है जो कि इन लाइसेंसिंग को ग्रांट करती है। तो अगर आपने इसके बारे में पढ़ा था, आप फर्स्ट ही बताते थे गलत है और वहीं से आपका आंसर आ जाता, क्योंकि यदि आपने फर्स्ट ऑप्शन को गलत कर दिया तो ऑप्शन ही टू एंड थ्री बचता है। So this could have been a way to solve the paper as well. Irrespective of the part कि आपको बाकी पार्ट्स आते हैं या नहीं आते हैं, we'll come up with the video for that as well. लेकिन आपको यहाँ पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी है, इसीलिए आपका फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाता है। नेक्स्ट अगर हम देखें question 57, among the following which one is the least water efficient crop, right? यानी कि आप बेसिकली इन चारों में से उस ऑप्शन को ढूंढेंगे जो कि वाटर को बहुत ही ज्यादा यूज करते हैं। ऑल्दो वाटर एफिशिएंसी और वाटर कॉन्जर्वेशन दो अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, लेकिन यहाँ पे आपका आंसर इससे आ जाता कि अगर आप ऐसी क्रॉप को ढूंढें जो वाटर बहुत ज्यादा यूज कर रही है, जिसमें वाटर की खपत बहुत ज्यादा है, so that could have been one way that you would have answered this question. तो the answer should have been sugar cane. This is one of those questions that you should have answered. Even International Seabed Authority भी कहीं ना कहीं आंसर किया जा सकता था अगर आपने करंट अफेयर्स पढ़े, नहीं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, हम आगे क्वेश्चंस पे भी आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 58। Now question number 58 जो है ध्यान देना, सो बेसिकली यहाँ पे आपके दोनों ही ऑप्शंस करेक्ट हैं, both one and two. Now I explain how. So सबसे पहले जो यहाँ पे कीवर्ड है आपका, it says in tropical zone the western section of oceans are warmer than eastern sections. ध्यान देना, सेक्शंस ऑफ ओशन की बात कर रहे हैं, राइट? आपका ईस्टर्न या वेस्टर्न साइड जो है इन जनरल बात नहीं कर रहे। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे भी एक गलती हो सकती है। Let's assume if this is the map, right?
अटलांटिक फॉर एग्जांपल ले लेते हैं। सो, अगर मैं आपका मान के चलूं North America, South America, you have Europe and you have Africa, तो ये जो बीच में रीजन है ये है आपका Atlantic Ocean. So basically it says western sections of the oceans, यानी कि अगर आप ओशंस की बात कर रहे हो तो western section of the ocean would be जो रीजन साउथ अमेरिका की तरफ है। सिमिलरली अगर वो eastern section of the ocean की बात कर रहे हैं, so eastern section would be this side. So basically oceans के ईस्ट वेस्ट की बात करें, and this would go for every ocean. Let's अगर पैसिफिक की बात करेगा तो आप पैसिफिक का ईस्ट वेस्ट लोगे। यहाँ पे आपको इन जनरल ईस्ट वेस्ट नहीं देखना। इन जनरल आप ये नहीं देखोगे कि यूएस अगर हम वेस्ट वेस्टर्न सोसाइटी मानते हैं तो वो वेस्ट तरफ हो, या ईस्ट एशिया अगर हम जापान की तरफ मान, मान रहे हैं तो वो हो। यहाँ पे ये चीज़ नहीं है। यहाँ पे पॉइंट क्या था कि ओशन का जो ईस्टर्न पार्ट है या वेस्टर्न पार्ट है उसकी बात कर रहे हैं, राइट। अब सेकंड ऑप्शन जो है आपका डेफिनेटली करेक्ट हो सकता था अगर आपने रिवीजन सीरीज देखी है। रिवीजन सीरीज में हमने ये चीज की बात भी बहुत ज्यादा बार की है, गल्फ स्ट्रीम की, राइट। सो बेसिकली यहाँ पे जो गल्फ स्ट्रीम है that's a warmer current and it goes towards the eastern side of the ocean, और वो जो ब्रिटेन वाले रीजन्स हैं या यूके वाले रीजन्स हैं जो बेसिकली ईस्टर्न सेक्शंस हैं उनको वार्म करते हैं। सो बेसिकली हमने यहाँ पे ये भी पढ़ा है कि जो रीजन्स पोल के पास है फॉर एग्जांपल, या जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बिल्कुल टॉप पे आते हैं, टेक्निकली वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म, सॉरी एक्सट्रीम कंडीशंस होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ठंड होनी चाहिए, but due to certain currents ये जो रीजन्स हैं ये वार्म हो जाते हैं, जिसका एग्जाम्पल है Gulf Stream. So Gulf Stream आप देखोगे जब कुछ ईस्ट की तरफ जाएगी तो जो यहाँ पे यूरोपियन रीजन्स है फॉर एग्जाम्पल यूनाइटेड किंगडम, वहां पे क्या होगा कि उस वो region of the ocean warmer हो जाता है। इस वजह से देखा जाता है कि यूके जैसे रीजन्स में रेनफॉल भी होती है। And the same thing goes for the tropical zone as well. Tropical zone तो आपको डेफिनेटली पता लगना चाहिए था, बिकॉज आपको याद आना चाहिए था। अगर हम साउथ अफ्रीका की बात करें, यहाँ पे कोल्ड करंट है, पेरुवियन करंट, और यहाँ पे आपकी जो है हॉट करंट है। और हम यही तो बात कर रहे हैं कि वेस्टर्न सेक्शन में हॉट करंट्स की बात हो रही है, तो दोनों ही चीजें आपकी करेक्ट है। बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन है and only if you knew the basics आप इसको आंसर कर सकते थे। तो <clears throat> द आइडिया भी हमेशा ही बेसिक्स पे कॉन्सेंट्रेट करना जरूरी है। चलिए, क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर तीनों ही ऑप्शंस करेक्ट है, राइट। क्लाइमेट स्मार्ट विलेज जो है this is led by climate change agriculture and food security programme, yes, right. ये जो पूरा प्रोग्राम है this is carried under Consultative Group on, on Agriculture Research, which is headquartered in France. दोनों ही ऑप्शंस करेक्ट है। Yes, it is headquartered in France and it is carried under CGIAR as well, right? And then it says the International Crop Research Institute in India is one of the CGIAR's research center. तीनों ही ऑप्शंस इसके करेक्ट हैं, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट आते हैं। सो नेक्स्ट अगर आप देखो तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड uh, सा एक पूरा पैराग्राफ दिया हुआ है, एंड दे आस्क्ड यू कि ये किस चीज़ का डिस्क्रिप्शन है। अगेन मैं हमेशा कहती हूँ look for keywords. So keyword है यहाँ पे एपिफाइट्स, जो कि बेसिकली किसका फीचर है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का फीचर है। सो, हमेशा ही क्वेश्चन में आप कीवर्ड्स देखिए, अगर आप कीवर्ड्स देखेंगे तो आप इफ नॉट ऑल कुछ सवाल जो है आप डेफिनेटली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। द वेजिटेशन ऑफ सवाना, इनके बारे में पूछ रहे हैं कि वेजिटेशन ऑफ सवाना एक स्पेसिफिक तरह की है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कहते हैं कि it is scattered with small trees, बहुत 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 सारे ऐसे भी रीजन्स हैं जहाँ पे ट्रीज नहीं है, राइट। सो बेसिकली इसके बाद ये पूछ रहे हैं कि अगर फॉरेस्ट डेवलपमेंट हो in these regions that is kept in check by combination of what conditions. So basically ये आपसे लिमिटिंग फैक्टर्स पूछ रहे हैं कि वहां पे क्या ऐसे लिमिटिंग फैक्टर्स हैं जो वहां की वेजिटेशन को जो है अफेक्ट करते हैं। तो तीन चीजें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप सवाना के कैरेक्टरिस्टिक्स में भी पढ़ते हैं, फॉरेस्ट फायर्स वहां बहुत ज्यादा होती हैं, राइट। और वहां पे आप देखोगे सवाना वाले रीजन्स में हमेशा ही ग्रेजिंग के लिए भी जो है बहुत ज़्यादा पशु जो है होते हैं। प्लस देखा जाता है कि वहाँ पे बहुत स्पेसिफिक सीजन में ही रेनफॉल होती है, तभी आप देखते हो कि साल भर रेनफॉल नहीं है, इसलिए उस तरह की वेजिटेशन भी पाई नहीं जाती है। तो तीन फैक्टर्स जो हैं आपके टू थ्री फोर हैं, सो योर आंसर इज सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Now this was a question जो कि रिपीट हुआ है पहले से। सो बेसिकली डायरेक्ट क्वेश्चन है एनसीईआरटी से। एनसीईआरटी में अगर ओशनोग्राफी टॉपिक पे आप जाएंगे क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी में, तो एक टेबल बना हुआ है कि अर्थ पे किस चीज में कितनी वाटर अवेलेबिलिटी है, आइस कैप्स में, ग्लेशियर्स में, ग्राउंड वाटर में। So if you see that particular table आपका आंसर होता है टू ओनली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आपका आता है a question. This was also a tough question. If you have not been able to solve this question, that's okay. ठीक है, सो पहला क्वेश्चन क्या कहता है, moringa is a leguminous evergreen tree, again correct. लेकिन ध्यान रखना जब ये टैमरिंड ट्री की बात करता है, it says it is endemic to South Asia. This should have been your trigger point. जब भी आप टैमरिंड की बात करते हो, India one of the top producers है, so it can not be endemic to South Asia ना, क्योंकि इंडिया तो अपने आप साउथ एशिया में आ रहा है। तो जैसे ही आपका सेकंड ऑप्शन कट जाता है तो बी और सी में से ही उसके बाद आपके ऑप्शंस होते हैं। Now because India is one of the top producers, definitely export भी हो रहा है। और पीआईबी में रिसेंटली न्यूज भी आई थी कि टैमरिंड को माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी जो है दिया जाता है। तो अगर आपने पीआईबी को फॉलो किया है, maybe you would have been be able to solve this question, but it's okay if you haven't attempted the question, it was on the tougher side. ठीक है, चलिए कई बार guess work also works, so उस समय का आपका जिस तरह का माइंड सेटअप होगा उसी तरह सवाल होते हैं। तो last question, now the black cotton soil of India has been formed due to the weathering of. अब थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन uh, हो सकता है। सो टेक्निकली अगर आप देखें तो डेक्कन ट्रैप्स की जब हम बात करते हैं तो डेफिनेटली वॉल्केनिक रॉक ही आंसर होना चाहिए, लेकिन कुछ किताबों में एक एक्सेप्शन है। इसका एक्सेप्शन क्या है? The region of Tamil Nadu. So ऐसा कहा गया है, अगर आप ऑप्शनल की किताबें पढ़ेंगे कि तमिलनाडु वाले रीजन में नीस और शिस्ट की वेदरिंग से जो है वो रीजन्स बने हैं। सो तमिलनाडु में भी कुछ हद तक ब्लैक सॉइल पाई जाती है। So I will not mark this question as of now. Uh, there's a possibility because this seems like a subset of this, तो भी B हो, uh, mostly answer B होना चाहिए, but यहाँ पे हमें थोड़ा सा डाउट है। I want to give 10% weightage to C as well, so we'll have to see what UPSC comes up with eventually. But even if you have marked B, I think आपका आंसर सही होना चाहिए, but we'll not mark it as of now. Uh, we'll see कि किस तरह से आपकी UPSC की की आती है, ठीक है। तो this was your entire discussion for geography. Uh, it was not very easy, right? There were questions जो कि शायद NCERT के बेसिस पे सॉल्व हो सकते थे, but again there were questions जिनमें कि कंफ्यूज करने के पैरामीटर्स भी रहे हैं। तो uh, we'll have to see what the cutoff goes and everything else, but हाँ, it, it was not a very easy section for geography. ठीक है जी, चलिए, we'll see you in the next discussion with the next faculty. Thank you.
Hello दोस्तों, सो आज science and tech and basic science दोनों के क्वेश्चन UPSC के एग्जाम में जो भी है उसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सो, अगर मैं जनरल बात करूँ तो Science and Tech या बेसिक Science दोनों की बात करता हूँ, वहाँ पे आपको जो क्वेश्चन मिले, ठीक है, एक तो अगर आपके कंसेप्चुअल क्लैरिटी है तभी जो इजी रहता है सॉल्व करने में। डायरेक्टली क्वेश्चन भी कुछ आए हैं, लेकिन वो अगेन जैसे हम पहले बोलते हैं कि अगर आते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर उसको छोड़ना ही बेहतर है। तो सिक्सटी फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। With the reference to recent development regarding recombinant vector vaccine consider the following. तो हमने इसको किया था कोविड सीरीज़ के अंदर, ठीक है दोस्तों। Genetic engineering is applied to, naturally genetic engineering apply होगी वहाँ पे। Bacteria and virus are used as vector, ठीक है जी। We can use bacteria and virus, तो वायरस एज ए वेक्टर आपने देखा होगा कि बहुत सारे जो कॉमन कोल्ड के लिए वायरस है वो भी यूज़ करते हैं वेक्टर के अंदर। तो ये तो यहाँ पे आंसर जो most preferable answer is C, ठीक है जी। सो टेंटेटिव है, तो इसके साथ डिटेल जो एक्सप्लेनेशन के साथ भी हम रिलीज़ करेंगे, लेकिन बहुत से बच्चों को टेंशन हो जाती है कि भाई क्या करें, है ना, कि कौन सा सही है कौन सा गलत है, तो थोड़ा आइडिया यहाँ पे मिलना चाहिए। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं। In context to in context of hereditary disease consider the following statement. Passing on mito, ये है थ्री पेरेंट बेबी, ठीक है। थ्री पेरेंट बेबी के ऊपर क्वेश्चन है, यहाँ पे क्या था कि मदर का जो माइटोकॉन्ड्रिया डिफेक्टिव होता है उसको हम निकाल देते हैं, अगर आपने वो प्रोसीजर देखा होगा। It can be before and after fertilization, और वहाँ से एक नया uh, हम माइटोकॉन्ड्रिया लेते हैं, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हमने इसके ऊपर जो डिबेट की थी, जिसके अंदर मैंने बताया था कि अराउंड वन टू टू परसेंट बोला जाता कि जो डिजीज़ है वो ट्रांसमिट हो सकती है, कि वो उस बेबी का जो पेरेंट है वो कौन होगा, उसके ऊपर काफ़ी डिबेट रही। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज राइट, ठीक है, it can be before and after in vitro fertilization. Child inherit mitochondrial disease, क्योंकि मदर से आता है, जो जब फर्टिलाइजेशन होती है तो जो मेल का माइटोकॉन्ड्रिया ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाता है। So the preferable answer is C. Bollgard one and two, ये तो सीधा क्वेश्चन है, पुराना क्वेश्चन है, UPSC बार बार वहीं पे। तो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप प्लांट्स के अंदर यहाँ पे अपना आंसर आएगा बी। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं in pressure cooker, the temperature at which the food is cooked depend mainly upon, है ना, तो मेनली किसके ऊपर जो टेम्परेचर डिपेंड करता है, ये क्वेश्चन पूछा गया। बेसिक Science का क्वेश्चन है, अगर आप इसको जिसको नहीं ज़्यादा क्लैरिटी है ना, इसको छोड़ भी सकते हैं, तो इसके अंदर क्योंकि काफ़ी डाउट्स भी हैं एग्जैक्टली इसका आंसर आएगा क्या, लेकिन हाँ फिर भी अगर हम यहाँ पे देखें तो टेम्परेचर ऑफ द फ्लेम को हम यहाँ पे इसको निकाल सकते हैं बाहर, and one and three can be the option. फिर भी अगर एक बार इसको जब बेसिक Science पढ़ोगे तभी हम उसके अंदर और डिटेल के अंदर भी देख लेंगे क्या इसके अंदर यहाँ पे मिलता है हमें। Consider the following statement, sixty ninth question को देखते हैं, which can be cultured in artificial और सिंथेटिक मीडियम। बैक्टीरिया है, फंजाई है, वायरस है। तो यहाँ पे answer bacteria is there, bacteria को हम कल्चर कर सकते हैं ई कोलाई से लेके, है ना, fungi can be cultured, virus which can be cultured in, virus can not be cultured directly, so answer is not one two one two and three, answer is A. देखो दो यहाँ पे कंसेप्ट लगते हैं। जब हमने कोविड के बारे में पढ़ रहे थे वहाँ पे वायरस के बारे में बोला कि भाई वायरस जो है नॉन लिविंग है, बाहर बॉडी के अंदर लिविंग है, तो उसकी खुद की मशीनरी नहीं है, हमने पढ़ा। उस नॉलेज के बेस के ऊपर आप जाओगे तो हम वायरस को आर्टिफिशियल मीडियम के अंदर कल्चर नहीं कर सकते, है ना। लेकिन यहाँ पे अगर कोई मान लीजिए सेल है वो वायरस से इन्फेक्टेड है, उस सेल को हम ग्रो कर सकते हैं कल्चर के अंदर और बाद में वायरस को एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। उस कंटेक्स्ट के अंदर यहाँ पे one two three option can be correct, but अगर हम सीधा देखें वायरस को uh, क्या हम कल्चर कर सकते हैं नहीं कर सकते, तो वहाँ पे हमारा जो प्रेफरेबल आंसर है, बेटर आंसर है, वो है वन एंड टू। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं सेवेंटीथ क्वेश्चन की। Adenovirus have single standard DNA genome whereas retrovirus have double standard DNA genome. Second option है common cold is sometime caused by adenovirus whereas AIDS caused by retrovirus. तो अगर आपने अगेन कोविड सीरीज देखी है पूरी, ठीक है, वहाँ पे हमने मैंने आपको बताया था कि जो रेट्रोवायरस है वहाँ पे आरएनए होते हैं, उसके बाद वो बॉडी के अंदर डीएनए के अंदर कन्वर्ट होते हैं, जो फर्स्ट लेक्चर था जो कोविड सीरीज वन।
डीएनए के बाद ये बॉडी का न्यूक्लियस यूज़ करता है और अपनी सेल की ग्रोथ, अपने जो जीनोम की ग्रोथ करता है, है ना। वहाँ पे हमने पूरा प्रोसीजर पढ़ा था, अगर आपको याद है तो यहाँ पे क्या था, retrovirus have double standard DNA, तो डबल नहीं, वहाँ पे आरएनए होता है, तो पहली स्टेटमेंट आप निगलेक्ट कर सकते थे। Again second, retrovirus HIV AIDS होता है उसे, ठीक है जी, वो स्टेटमेंट ठीक है। Common cold adenovirus we have already discuss जब हमने इसको कोविशील्ड और स्पुतनिक फाइव का जो प्रोसीजर था को, इसमें कोविड में पढ़ा था। अब देखो बहुत से स्टूडेंट उस टाइम पे बोल रहे थे कि सर इतनी डिटेल में कौन पूछता है, अब UPSC पूछता है, है ना। तो यहाँ पे UPSC ने इसका जो क्वेश्चन है इनके ऐसे पूछे गए हैं। ऑल्दो अब जो स्टूडेंट कुछ होते हैं कि भाई ठीक है, है ना, थोड़ा फील बैड फील तो होता है, लेकिन you never know कि भाई UPSC क्या पूछ ले क्या नहीं, तो इसलिए थोड़ा सा दोस्तों प्रिपेयर करके उस हिसाब से चलना पड़ता है। लेकिन हाँ, अगर आपने देखो साठ क्वेश्चन के करीब आपने किए हैं, चालीस क्वेश्चन मैंने पहले बोला कि आप छोड़ के भी चले जाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आपको वो साठ आपने अच्छे से किए हैं, ठीक है, तो अपना डोमेन के हिसाब से आपने वहाँ पे जाना था। और बाकी देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। सेवेंटी फर्स्ट देखो, water can be dissolve more substances than any other liquid, so it dipolar nature, H and O H, है ना। तो वहाँ पे डाइपोलर नेचर इसका रहता है, जिसकी वजह से पॉजिटिव नेगेटिव दोनों चार्ज रहते हैं, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को ये अट्रैक्ट करता है, that's why it is called as most perfect liquid, है ना, जो इसके अंदर काफ़ी चीज़ें डिजॉल्व हो सकती हैं। ये है अपना बेसिक Science जो एनसीईआरटी टाइप का क्वेश्चन है। हालांकि UPSC ने अगर लास्ट ईयर देखें आप सेल वाला एक क्वेश्चन डाला था, तो वहाँ पे हमें एक क्वेश्चन देखा देखने को मिला बेसिक Science का। अब थोड़ा सा UPSC यहाँ पे थोड़ा सा एडवांस जा रही है इसके अंदर भी। एलईडी, एलईडी के बारे में हमने पढ़ा था, सीएफएल एलईडी के बारे में, है ना। इसके अलावा कैंडेसेंट लैंप के बारे में पढ़ा था, लेकिन खैर यहाँ पे उन्होंने सोडियम लैंप के बारे में कंपैरिजन पूछ लिया। सोडियम लैंप अगर आपने देखा होगा स्ट्रीट के ऊपर लगे रहते थे, वहाँ पे उनकी जो लाइट है येलो कलर की होती है। थोड़ा सा अगर आपको आइडिया हो एलईडी वाला पोर्शन के हिसाब से आप एक आधी स्टेटमेंट निकाल लेते हो, ठीक है जी। एलईडी यहाँ पे अगर सेकंड देख, स्टेटमेंट देखें, एलईडी के जो सोडियम लैंप है उससे ज़्यादा जो लॉन्ग लाइफ है एलईडी की, ऐसा नहीं है, तो एलईडी को प्रेफर किया जाता है एज़ कंपेयर टू, हालांकि सोडियम लैंप की भी काफ़ी लॉन्ग लाइफ है, लेकिन फिर भी एलईडी थोड़ी सी उससे ज़्यादा इसकी लाइफ रहती है। अगर सेकंड स्टेटमेंट आप निकाल दो तो यहाँ पे अपने पास वन थ्री एंड थ्री बचती हैं, तो वन थ्री तो it means के जो ठीक है स्टेटमेंट। यहाँ पे जैसे सोडियम लैंप है, सोडियम लैंप के अंदर क्या होता है कि एक येलो कलर की लाइट मिलती है जो मोनोक्रोमेटिक ऑलमोस्ट रहती है, लेकिन जो वाइट लाइट होती है, वाइट लाइट के अंदर सभी लाइट होती, होती हैं हमारी, तो इसीलिए वो वाइट लाइट होती है जिसके अंदर पूरे कलर होते हैं, तो एलईडी वाली वो वाइट लाइट है। तो तीसरी स्टेटमेंट अपनी सही है, ठीक है जी दोस्तों। यहाँ पे अब बचती है हमारे पास वन। अगर यहाँ पे आप देखोगे, अब ये आप रिस्क था कि अगर हमने नहीं पढ़ाया, ठीक है, कि भाई यहाँ पे इसके कितने डिग्री तक जाता है कितने नहीं, लेकिन फिर भी अगर उस इन्फॉर्मेशन के बेस के ऊपर आप निकालते तो हमारे पास दो ऑप्शन बचते थे, यहाँ पे आपने पिक एंड चूज़ करना था।
सोडियम लैंप की जो लाइट है वो एक डायरेक्शन में नहीं जाती, वो 360 ज़्यादा ओमनी डायरेक्शनल रहती है, लेकिन जो एलईडी है वो थोड़ी directional may be it can be 180 degree तक, ठीक है। सो उस हिसाब से आ, ये स्टेटमेंट अपनी सही बैठती है। So one and three should be the option. ACE two, ये तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है, कितनी बार हमने किया है कि वही लंग्स के अंदर एस टू रिसेप्टर है ना, और वहाँ से जो वायरस आता है उसके साथ अटैच होता है, तो ये तो सीधा सीधा क्वेश्चन था। स्प्रेड ऑफ डिजीज इसका आंसर था दोस्तों। यहाँ पे बिस्फिनॉल ए, थोड़ा सा क्वेश्चन डिफिकल्ट कंटेक्स्ट के अंदर कह सकता हूँ, इसका रीज़न ये है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन नहीं है दोस्तों। यहाँ पे अगर आपको आता है आता है, नहीं आता नहीं आता है ना। सो, यहाँ पे पॉलीकार्बोनेट के अंदर काफ़ी ये यूज़ होता है, तो यहाँ पे इस कंटेक्स्ट के अंदर अगर हम देखें तो ये इसका आंसर आना था। देन ट्रिक्लोसन हार्मफुल क्यों है, ठीक है, बहुत व्हेन एक्सपोज टू लाइट ये कहाँ कहाँ present in which of the following, कहाँ पे प्रेजेंट होता है। अगेन चार ऑप्शन है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट कोई हम ऐसा नहीं है कि एक निकाल दें और देखें कौन से कॉम्बिनेशन बनता है। फिर अगेन अगर आपको आता है तो आपको अटैम्प्ट करना था, अदरवाइज आप छोड़ भी देते। काफ़ी बच्चे छोड़ते हैं क्वेश्चन, तो ऐसे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी। बारह क्वेश्चन है, बारह में से आपको सात के करीब एटलीस्ट आने चाहिए थे, तो अच्छी अटैम्प्ट मानी जाती है दोस्तों। यहाँ पे तो ट्रिक्लोसन की बात करें, सो इसको हम जो बैक्टीरिया को कम करने के लिए एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर, तो काफ़ी शैम्पू वगैरह सोप वगैरह के अंदर यूज़ होता है, तो यहाँ पे इसका आंसर बनता था डी। लाइट ईयर, लाइट ईयर को क्यों यूज़ करते हैं, seventy six question, astronomical distance measure करने के लिए। लाइट को देखो एग्जैक्ट रीज़न क्या है इसका कि जो एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज़ हैं, ठीक है, स्पेस के अंदर स्टेलर बॉडीज़ हैं, उनके बीच में जो डिस्टेंस अगर आप किलोमीटर के अंदर देखोगे बहुत बढ़ जाता है, लेकिन तो वो है, इसलिए हम लाइट को यूज़ करते हैं। लाइट को क्यों यूज़ कर, करते हैं, क्योंकि ये बहुत ही फास्ट स्पीड के ऊपर ट्रेवल करती है, इसकी स्पीड काफ़ी हाई है। एग्जैक्ट आंसर इसका ऑप्शन ये है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन में कहीं नहीं है। इसके अलावा ऑप्शन अगर हम देखें, speed of light is always same, D. Speed of light के अंदर अगर हम देखें कि भाई स्पीड ऑफ लाइट जो वैक्यूम के अंदर है ना, अब स्पेस की बात कर रहे हैं तो एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस की बात की गई है, इट मीन स्पेस की बात की गई है, वहाँ पे तो ये इसकी जो लाइट के अंदर वेरी नहीं आता, ठीक है, वहाँ पे स्पीड इसकी ऑलमोस्ट सेम रहती है। लेकिन हाँ, अगर मान लीजिए लिक्विड वगैरह वहाँ पे आप निकालते तो लाइट के अंदर थोड़ा बहुत उसकी स्पीड पे चेंज आता है, फिर भी ये परफेक्ट ऑप्शन नहीं है, ठीक है। थर्ड देखें, light always travel in straight line. अगर आपने आइंस्टीन आइंस्टीन ने ये बताया था कि भाई जो लाइट है वो शॉर्टर डिस्टेंस चूज़ करती है। जब स्पेस टाइम की थ्योरी आप पढ़ोगे आइंस्टाइन की, अगर वैसे मन हुआ किसी का, क्योंकि यहाँ पे UPSC के कंटेक्स्ट के अंदर इतना वो उसके ऊपर फोकस नहीं दिया जाता, तो वो कहता कि इट कर्व हो सकती है और ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस को लेती है। इवन यहाँ पे जब जैसे आप टॉर्च यहाँ पे दीवार के ऊपर लाइट ऑन करते हो टॉर्च की, तो वहाँ पे भी अगर हम बहुत ही माइनट माइन्यूट लेवल के ऊपर जाके देखें तो लाइट थोड़ी सी बेंड होती है लेकिन हमें दिखती नहीं है, ठीक है जी। तो वहाँ पे under the influence of gravity वो भी थोड़ी सी बेंड होती है, ये आइंस्टाइन की थ्योरी ने उस टाइम पे आइंस्टाइन ने ये बोला था, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे अगर दोनों के अंदर चूज करना है तो डी के साथ हमें जाना है, ठीक है। The speed of light is always same, हम अगर यूनिवर्स की बात कर रहे हैं, ऑल्दो ये भी परफेक्ट स्टेटमेंट नहीं है। Light always travel in straight line, तो ये इसके ऊपर भी gravity of stellar body does not change, distance of, ये कोई ऑप्शन यहाँ पे हमें डी जो प्रेफरेबल आंसर लगता है, लेकिन खैर जो भी UPSC चूज़ करेगी तो उसके अंदर थोड़ा सा आप डाउट ले सकते हो, कोई इतना बड़ी बात नहीं है, ठीक है दोस्तों। सो ओके, सो मिलते हैं दोस्तों विद एक्सप्लेनेशन, हम डिटेल में इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। अभी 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 टाइम नहीं है इतना, है ना, तो काफ़ी आप भी एग्ज़ाम दे के घर में आए हो, कोई बात नहीं है, कोई इशू नहीं है। आगे की स्ट्रेटजी क्या है वो भी हम डिस्कस करेंगे। Thank you very much.
चलिए नेक्स्ट अब बढ़ते हैं Polity and Governance के क्वेश्चंस की तरफ। अब अगर हम Polity and Governance के सेगमेंट की बात करें in the paper, it was a mixed bag, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो सकता है कि इनिशियली अगर हम इस सेट को देखें, इनिशियली कुछ ऐसे क्वेश्चंस थे जो Uh, काफ़ी डिटेल्ड थे, ठीक है, छोटी छोटी डिटेल से पूछे गए, राइट। शुरुआत के भी क्वेश्चन, then again middle में भी दो तीन ऐसे क्वेश्चंस आए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा फैक्चुअल है, राइट। जो छोटी छोटी डिटेल्स जो कि ऑफन लोग इग्नोर कर देते हैं या उतनी ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाते हैं, उनसे क्वेश्चन आया हुआ था, राइट। अब क्या है, इन क्वेश्चन से आपने घबराना नहीं है, because इन क्वेश्चंस के अलावा अगर 19 क्वेश्चंस थे Polity and Governance के अंदर, तो अराउंड 11 टू 12 क्वेश्चंस थे विच रिलेटिवली डूएबल थे, ठीक है, जिनको हम डूएबल कैटेगरी के अंदर गिन सकते हैं। एंड बाकी जो क्वेश्चंस थे वो काफ़ी डिफिकल्ट लेवल जो है क्वेश्चंस वो थे, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों को अपनी डिस्क्रेशन यूज़ करने की भी ज़रूरत थी, क्योंकि जैसे कि हम हमेशा बोलते आए हैं, ये पेपर ऐसा तो है नहीं कि आपने 100 आउट ऑफ 100 पे क्वेश्चन जो है करने हैं सॉल्व। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, यहाँ पे थोड़े से स्मार्ट प्रिपरेशन का यूज़ करना चाहिए कि ये क्वेश्चन तो जो है काफ़ी टफ है, काफ़ी ज़्यादा जो है ऑलमोस्ट नॉन डूएबल है, मेरे को नहीं पता, तो maybe I can let it go and move on to the next question, ठीक है। अब जो सेवेंटी सेवन्थ क्वेश्चन है ये कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पे बेस्ड क्वेश्चन है, and more often than not बाकी कंट्रीज हम करें ना करें, हम हमेशा ब्रिटेन एंड इंडिया का कंपैरिजन जरूर कर देते हैं, एंड स्पेशली पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में तो करते ही करते हैं। इनफैक्ट ये ऐसा क्वेश्चन था, अगर आपने लक्ष्मीकांत भी अच्छे से पढ़ी है तो ये क्वेश्चन के बारे में आपको कुछ आइडिया आ सकता है, राइट। अब पहली स्टेटमेंट इसके अंदर एब्सोल्युटली सही थी। सही क्यों थी? क्योंकि हमने पढ़ा है कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वो सॉवरेन है, राइट, उसके पास ऑलमोस्ट अनलिमिटेड पावर है, क्यों? कोई रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन नहीं वहाँ पे एग्जिस्ट करती, एंड ब्रिटेन के अंदर जो पार्लियामेंट है उसको हम सॉवरेन बोलते हैं, कोई उस पर लिमिटेशन नहीं है। बट इंडिया के जो पार्लियामेंट एंड लेजिस्लेशन, लेजिस्लेशन की पावर है उसमें बहुत सारी लिमिटेशंस एग्जिस्ट करती हैं। फेडरलिज्म हो गया, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया, जुडिशरी हो गया, बहुत सारे जो है लिमिटेशंस हैं। तो पहली स्टेटमेंट सही थी। सेकंड स्टेटमेंट गलत थी। सेकंड स्टेटमेंट गलत क्यों थी?
जी हाँ, जो कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी है किसी भी अमेंडमेंट की to an act of the parliament वो चेक करी जा सकती है। एंड सम ऑफ दीज, कुछ जो ऐसी चीज़ें हैं जो सब्सटैंशियल क्वेश्चन ऑफ, uh, लॉ के साथ डील करती हैं या इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के साथ डील करती है, वो कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को भी रेफर की जा सकती हैं। और रेफरेंस कौन करता है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है वो रेफर करते हैं कि हाँ जी ये जो है एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के पास जाएगी, that is such a bench जिसके अंदर पाँच से ज़्यादा जो है सुप्रीम कोर्ट के जजेस बैठे। तो इसके हिसाब से जो है हमारा ए जो है सही आंसर होना चाहिए। अगेन ये आंसर्स जो है रिलेटिवली टेंटेटिव है, ठीक है, इनके ऊपर हम डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशंस जो हैं with explanations, detailed explanation and detailed sources जो हैं हम आने वाले हफ्तों में जो है लेके आएंगे, तो आप उनको भी रेफर कर सकते हैं। नेक्स्ट आप जो क्वेश्चन है ये जो है बहुत ही डिटेल ओरिएंटेड क्वेश्चन था, गवर्नेंस से जो है क्वेश्चन पूछा गया है। एंड अगेन मोस्टली हम गवर्नेंस में भी क्या करते हैं, when it comes to administrative reforms हम ए आर सी वन पर जाते हैं, ए आर सी टू पर जाते हैं, ठीक है, इतनी ज़्यादा जो है हर रिपोर्ट एंड उनकी निटी ग्रिटीज जो है हम नहीं पढ़ते। तो I would have advised कि अगर आपको ये क्वेश्चन जो है आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा, this would have been a question जो मैं छोड़ के आती, ठीक है, that I would have left कि नहीं मुझे इतना आइडिया आ रहा तो मैं ये छोड़ देती हूँ। अब यहाँ पे क्या था, जो फर्स्ट है, राइट, फर्स्ट एन गोपाल स्वामी अयंगर की जो कमेटी थी, ठीक है, अब उन्होंने एक ओ एन एम डिवीजन जो है सजेस्ट की थी। पहले तो उन्होंने बोला था कि ग्रुपिंग्स कर देते हैं हम मिनिस्ट्रीज की, ठीक है, जिनके अंदर एक मिनिस्टर एंड सेक्रेटरी होनी चाहिए, ठीक है, और उसके अंदर उन्होंने एक ओ एन एम जो है डिवीजन भी सजेस्ट की थी, जहाँ पे उन्होंने बोला कि एफिशिएंसी बढ़ाएगी, पब्लिक सर्विस को जो है, अ, उनके अंदर जो है बेटर मेंटेनेंस लाएगी, ठीक है। तो अ-, अब इस हिसाब से ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो है करेक्ट होनी चाहिए। सेकेंड स्टेटमेंट जो है ये करेक्ट है, हाँ 1970 में डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल बना था on, uh, recommendation of the ARC, ठीक है, 1966 की जो आई थी। अब यहाँ पे लिखा हुआ it was placed under the prime minister, it was basically placed with the cabinet secretariat, but cabinet secretariat जो होती है पीएम के अंडर होती है, ठीक है। तो मेरा जो मानना है, अगर मैं, अ, अपनी जो मेरी एक्सप्लेनेशन है, जो मेरा वो है, मेरे हिसाब से सी होना चाहिए इसका आंसर, राइट, बट UPSC के साथ you never know, so this is a slightly twisted question जो इंटरप्रिटेशन बेस्ड भी हो सकता है थोड़ा सा, ठीक है। तो I would have left this question, but मुझे लगता है अगर मेरे को मार्क करना होता तो सी इसका आंसर होता, ठीक है। नेक्स्ट जो है काफ़ी आसान है, अगेन आपको time and again revision series में भी हमने ये करवाया था। Right to privacy, Puttaswamy judgement बहुत इंपॉर्टेंट है, इजी क्वेश्चन होना चाहिए ये, बहुत ही डूएबल कि आपका इसका सही आंसर क्या है, C article 21 right to life and liberty से जो है ये निकल के आया है। Then is your question on RPA, ठीक है। RPA again this is a component जो कि हम इन डिटेल हमने पीसीएम में कराया हुआ है। एंड इनफैक्ट अगर आप हमारे पीसीएम में नहीं है, अगर आप हमारे फ्री कोर्स के भी बच्चे हैं और आपने गवर्नेंस की प्लेलिस्ट देखी है, उसके अंदर ये क्वेश्चन जो है आपका सॉल्व हो रहा है आरपीए की डिस्कशन के अंदर।
तो सेक्शन 33 क्लॉज 7 जो है आरपीए का वो डील करता है, बहुत बार न्यूज़ में रहा है। तो बेसिकली कितनी मैक्सिमम कॉन्स्टिट्यूएंसी से आप कंटेस्ट कर सकते हैं, दो से एंड ना कि तीन से। तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी स्ट्रेट अवे गलत होगी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन अगर आप ऐसे कोई बच्चा पढ़ेगा वो हो जाएगा अरे सेकंड स्टेटमेंट लिखा 1991 में श्री देवी लाल ने कितनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से कंटेस्ट किया, मुझे कैसे पता होगा। आपने घबराना नहीं है, आप इस स्टेटमेंट को छोड़ दीजिए। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एलिमिनेशन टेक्निक लगाने की कोशिश करेंगे फिर डूएबल स्टेटमेंट्स। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है ये हमने की हुई है, ठीक है, तो ये हमने कर दी एलिमिनेट। फिर हम आते हैं तीसरी स्टेटमेंट की तरफ। तीसरी स्टेटमेंट जो है कह रही है कि अगर दो कॉन्स्टिट्यूएंसी से कोई कैंडिडेट जो है कंटेस्ट करता है और एक कॉन्स्टिट्यूएंसी उनको छोड़नी पड़ती है और वहाँ पे बाई इलेक्शन होता है, तो उसकी जो कॉस्ट है बाई इलेक्शन की वो वो भरेंगे। इंडिया में आपको लगता है ऐसा हो रहा होगा? नहीं हो रहा होता, ठीक है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है और हिंदू आर्टिकल में कवर की गई थी कि ये जो है एक रिकमेंडेशन है ईसीआई की, बट अभी प्रेजेंटली जो है ये अप्लाई नहीं की जा रही, तो आप इसको भी एलिमिनेट कर सकते थे। तो वन एंड थ्री एलिमिनेट हो गए, मतलब सही आंसर कौन सा निकलता, सिर्फ बी निकलता, टू ओनली जो है करेक्ट हो जाता, बिकॉज बेसिकली 1996 में अमेंडमेंट की गई थी कि आप जितनी मर्जी चाहे उतनी कॉन्स्टिट्यूएंसी से नहीं, बट कि मैक्सिमम दो कॉन्स्टिट्यूएंसी से कंटेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए 1991 में देवीलाल जी ने जो है पहले ही कर ली थी, काफ़ी तीन से जो है कंटेस्ट कर लिया था। नेक्स्ट आप जो है एटी फर्स्ट क्वेश्चन, टेक्निकली जो है ये आईआर और Environment इन दोनों से लिया गया है, बट थोड़ा सा ट्विस्टेड क्वेश्चन है अगेन ये, बिकॉज इसका भी क्लियर कट आंसर जो है ढूंढना थोड़ा टफ है, काफ़ी टेंटेटिव है। तो ये Polity Governance का क्वेश्चन नहीं है, it's more of an IR environment इन सब का कंबाइंड सा, इवन वर्ल्ड जो पॉपुलेशन आपकी Geography होती है उससे भी आ सकता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया था कि राइट टू सिटी जो है क्या एक अग्रीड ह्यूमन राइट है, यूएन हैबिटेट जो है मॉनिटर करता है इसकी कमिटमेंट या नहीं। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को मनाया जाता है, बट देयर इज कंफ्यूजन कि क्या ये अग्रीड ह्यूमन राइट है, उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क है, because agreed human rights are basically those जो कि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन में होते हैं। एंड येस, एक सिटी प्रॉस्पेरिटी इंडेक्स है जो कि मॉनिटरिंग के लिए यूएन हैबिटेट निकालता है। सेकंड स्टेटमेंट एब्सोल्युटली सही है क्योंकि ये यूएन हैबिटेट की वेबसाइट पे भी दी गई है। थर्ड स्टेटमेंट जो है क्वेश्चन मार्क है, थोड़ी एक्सट्रीम स्टेटमेंट भी लगती है, तो हम इसके बारे में श्योर नहीं है। अगेन इसका आंसर जो है बहुत टेंटेटिव आंसर है because it is a very open to interpretation question. Again this was one of those questions that can be very twisted, ठीक है। I would have marked possibly इसके अंदर वन एंड टू जो कि हो सकता है इसका आंसर। नेक्स्ट अब अब आर्ट को हम Polity के ऊपर आ गए, जुडिशियल कस्टडी पे क्वेश्चन है। अब जो आर्यन खान का इतना मुद्दा चल रहा था, टाइम्स ऑफ इंडिया के अंदर इतना बड़ा जो है प्रॉपर इसके अंदर डिस्टिंग्विश भी आया था कि पुलिस कस्टडी जुडिशियल कस्टडी में डिफरेंस क्या होता है, दो दिन पहले जो है ये आया था। तो इनफैक्ट यही एक होता है कि बच्चे बोलते हैं न्यूज़पेपर पढ़े या ना पढ़े, पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो वैसे भी एक डुएबल क्वेश्चन था, राइट। इसमें पूछा गया कि जुडिशियल कस्टडी का क्या मतलब होता है। यहाँ पे आपकी जो पहली स्टेटमेंट है गलत है, क्यों? क्योंकि जुडिशियल कस्टडी में अगर आप हैं तो आप जेल के अंदर होंगे, पुलिस स्टेशन में नहीं होंगे, आप जेल के अंदर आपको डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो आपकी पहली स्टेटमेंट गलत थी।
आपकी जो सेकंड स्टेटमेंट है ये एब्सोल्युटली सही है, क्योंकि अब एक बार मैजिस्ट्रेट जब इन्वॉल्व हो गए हैं तो इन्वेस्टिगेशन के लिए जो आपके ऑफिसर्स हैं, पुलिस है, उनको परमिशन मांगनी पड़ेगी कोर्ट से before carrying on any kind of such interrogation और इन्वेस्टिगेशन। सो टू ओनली जो बी है इसका आंसर होना चाहिए। देन नेक्स्ट आप एटी थर्ड क्वेश्चन जो है again is a relatively doable question. Again ये जो है 2020 के अंदर जब हमारा कोविड का पैंडमिक ब्रेकआउट हुआ था तो आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि स्टेट्स के ऊपर जो है, स्टेट्स को उन्होंने बोला था कि ऐसे लोग जो कि प्रिजन के अंदर है जिन्होंने कुछ ऐसे क्राइम किए हैं जो बहुत ज़्यादा बड़े कोई क्राइम नहीं है, आप उनको परोल पे रिलीज कर दीजिए so as to prevent the outbreak of the pandemic in the prison, कि उसकी वर्सन ना हो जाए हालत। ठीक है, तो अब यहाँ पे जब हम देखते हैं जो पहली स्टेटमेंट है ये गलत है, परोल का कोई राइट नहीं दिया गया है। ठीक है, पेरोल के साथ कोई राइट एसोसिएटेड नहीं है, कोई लीगल राइट नहीं है, परोल का फंडामेंटल राइट तो है ही नहीं, ना ही कोई लीगल राइट है जो कि एग्जिस्ट करता है। वेरी इंपॉर्टेंटली प्रिजन्स जो है कौन सी लिस्ट में आते हैं, सेकेंड लिस्ट में, स्टेट लिस्ट में। ठीक है, तो ऑब्वियसली आपकी जो सेकंड स्टेटमेंट है ये सही हो जाएगी कि स्टेट गवर्नमेंट्स के जो है खुद के प्रिजनर्स के लिए को रिलीज करने के लिए जो है परोल रोल्स होते हैं। ठीक है, तो आपकी सेकंड स्टेटमेंट सही है एंड जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो गलत है, तो इसका आंसर भी जो है ये बी होना चाहिए। देन नेशनल लेवल पे कौन सी मिनिस्ट्री जो है scheduled tribes and traditional forest dwellers act के साथ डील करती है? इजी क्वेश्चन है, अगेन मैंने बोला था डुएबल क्वेश्चंस भी हैं। अगर आप एकदम ही बिगिनर है और आपने इसके बारे में पढ़ा ही नहीं है तो ही आप इसको गलत करेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है जो कि इसके साथ डील करती है। नेक्स्ट अप इज, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या कहता है कि अ लेजिस्लेशन जो कि कन्फर करता है ऑन एग्जीक्यूटिव या administrative authority and unguided and uncontrollable discretionary power in the matter of application of law, ये वायलेट करता है इनमें से कौन से आर्टिकल्स को, और इसका सही जवाब होना चाहिए आर्टिकल 14, जो कि आपका right to equality and equal protection of laws है। तो हमने पीसीएम में भी ये बहुत बार डिस्कस किया गया है, फ्री लेक्चर्स जो है लक्ष्मीकांत में उसमें भी ये डिस्कस्ड है कि आर्टिकल 14 का एम्बॉडी करता है, रूल ऑफ लॉ को एम्बॉडी करता है, एंड रूल ऑफ लॉ हमारे बेसिक स्ट्रक्चर में भी है। एंड रूल ऑफ लॉ क्या बोलता है कि arbitrary and discretionary use of power जो है बाय एग्जीक्यूटिव या एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज जो है बिल्कुल नहीं किया जाएगा। तो ये आर्टिकल 14 जो है इसका सही आंसर होना चाहिए। अगर आपने आर्टिकल 32 या कुछ मार्क किया है वो गलत है। ठीक है, नेक्स्ट आप जो है it is about federal essential federal features. Essential federal features again it is a basic question. अगर आप फेडरलिज्म का टॉपिक पढ़ते हैं लक्ष्मीकांत के अंदर, उसमें चार मेन फेडरलिज्म के फीचर्स बताए जाते हैं कि एक रिटर्न जो है कॉन्स्टिट्यूशन होनी चाहिए जो कि एक बैलेंस मेंटेन करके रखे, बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल ना हो, थोड़ी उसमें रिजिडिटी हो, देन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर्स की गई हो, देन बाईकैमरलिज्म जो है एग्जिस्ट करता हो जैसे हमारे एग्जिस्ट करता है, एक काउंसिल ऑफ स्टेट्स है हमारे पास राज्यसभा की तरह, and very importantly independent judiciary हो। तो यहाँ पे कौन सा है, यही है इंडिपेंडेंट जुडिशरी, तो आपका जो ए आंसर है ये सही होना चाहिए। नेक्स्ट आप एटी सेवेंथ क्वेश्चन, अगर आप हमारे पीसीएम के स्टूडेंट हैं और अगर आपने गलती से गलत किया है आंसर तो ये बहुत गलत बात होगी। पहले लेक्चर में ही before I start with polity का कॉन्सेप्ट मैं सिखाती हूँ कि स्टेट का क्या मतलब है। एंड जब भी हम एक स्टेट को इमेजिन करते हैं, हम स्टेट के भी चार एसेंशियल कंपोनेंट्स बोलते हैं। क्या होते हैं वो? एक तो लोग, लोगों के रहने के लिए एक डिफाइंड टेरिटरी, देन उस टेरिटरी को चलाने के लिए एक government, and then sovereignty which means कोई भी एक्सटर्नल या इंटरनली आपके ऊपर कमांड नहीं कर सकता कि आपने कोई चीज़ ये करनी है और ये नहीं करनी है। और इन चारों कंडीशंस को कौन सा सेटिस्फाई करता है? जो आपका ए है वो सेटिस्फाई करता था, and that is why the answer should have been A. Next up is again a Laxmikant वाला क्वेश्चन है ये, तो काफ़ी डुएबल क्वेश्चन था ये। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कहते हैं एनी रिटायर्ड जज of the Supreme Court can be called back to sit and act as Supreme Court judge by the Chief Justice with prior permission of President of India. अब यहाँ पे जो प्रायर परमिशन है सिर्फ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की नहीं चाहिए होती, बल्कि जो पर्सन अपॉइंट हो रहा है उनकी भी चाहिए होती है, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करते हैं उनको कि आप भी आ जाइए। तो सपोजिटली अगर उस बंदे ने बोल दिया कि नहीं मैं नहीं आना चाहता, तो आप फोर्स करके नहीं उनको बिठा सकते। तो प्रायर परमिशन दोनों ही president and of the person being appointed दोनों की ही चाहिए होती है। सेकेंडली जो हाई कोर्ट है उनके पास पावर है, एब्सोल्युटली है। सुप्रीम कोर्ट भी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है एंड हाई कोर्ट भी कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड है, दोनों के दोनों कोर्ट्स ऑफ रिकॉर्ड है। दैट इज दैट मीन्स कि दोनों के पास ही पावर है to review their own judgement. तो बी जो है स्टेटमेंट, जो बी है आपका ऑप्शन, ये इसका सही होना चाहिए। इसके बाद है with reference to India consider the following statements. Again this is a question जिसके अंदर मैं रिकमेंड करूंगी आप एलिमिनेशन टेक्निक जो है यूज कीजिए। वन सिटीजनशिप है, एब्सोल्युटली लोगों को बहुत क्लैरिटी होगी, वैसे तो वन डोमिसाइल की भी होनी चाहिए पर कई बार इंसान कंफ्यूज हो सकता है, ठीक है। तो सपोज कीजिए आप कंफ्यूज हो गए, आपको नहीं पता है कि सिर्फ एक डोमिसाइल हो सकता है, वैसे तो आपको पता होना चाहिए। अगर लोगों के मल्टीपल डोमिसाइल होने लग गए तो फॉर एग्जाम्पल कई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में डोमिसाइल का जो है बेनिफिट मिलता है, तो, तो मैं हर स्टेट में जाके उसका बेनिफिट लेने लग जाऊँ, है ना। तो अगर बाई चांस आपके नहीं आया दिमाग में। सेकेंड क्या है, a citizen by birth only can become head of state, ये आपको पता होना चाहिए। तो कितना स्टैटिक पार्ट है कि ये तो स्टेटमेंट गलत है। थर्ड स्टेटमेंट क्या है, फॉरेनर को एक बार सिटीजनशिप मिल गई तो ये डिप्राइव नहीं की जा सकती अंडर एनी सर्कमस्टांसेस, ये भी आपको पता होना चाहिए कि ये एब्सोल्युटली गलत है, क्योंकि सिटीजनशिप एक्ट में ही दिया गया है कि किस तरह से डिप्राइव की जा सकती है, है ना। अगेन आपका जो वेरी इंपॉर्टेंटली कॉन्स्टिट्यूट आपका जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट आई थी 2019 की, उसके अंदर भी कुछ एडिशनल ग्राउंड्स जो है डाल दिए गए थे। तो एलिमिनेशन टेक्निक के थ्रू हमें पता लग गया ये दोनों गलत है, तो सही आंसर क्या है, ए वन ओनली। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है नाइनटीएथ क्वेश्चन, ये अगेन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन है। अगर आप पीएसआईआर ऑप्शनल के बच्चे हैं आपको ये आना चाहिए। क्वेश्चन क्या कहता है, इनमें से कौन से जो है फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते हैं as the best safeguard to liberty. Best की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। Some can be good safeguard but others can be even better, ठीक है। अब हमें पता है कमिटेड जुडिशरी तो ऑब्वियसली नहीं होगी, सेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर भी नहीं होगी, बच्चों का कंफ्यूजन कहाँ पे होगी, elected government and separation of powers के बीच पे।
अब यहाँ पे अगर आप पीएसआईआर के बच्चे हैं आपको ये याद होना चाहिए, मोंटास की जो स्पिरिट ऑफ लॉज थी उसमें उन्होंने बोला था कि एक जो सबसे बड़ा बेस्ट सेफगार्ड है लिबर्टी का इन एनी डेमोक्रेसी वो सेपरेशन ऑफ पावर्स होता है। एंड तभी उन्होंने यूएस डेमोक्रेसी जो है उसकी भी इतनी ज़्यादा जो है तारीफ की थी। ठीक है, इलेक्टेड गवर्नमेंट क्यों? क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि आपने एक डेमागॉग इलेक्ट कर लिया, someone who is a very populist leader, but एक बार जब वो पावर में आ गए वो अपनी पावर को मिसयूज़ करने लग जाए एंड डेमोक्रेसी को जो है एकदम चकनाचूर कर दे। ठीक है, इमरजेंसी लगा दे, यूएपीए का मिसयूज़ करे, ठीक है, बहुत सारे ऐसे मिसयूज़ हो सकते हैं। तो कौन सी बची आपकी सेपरेशन ऑफ पावर्स, ताकि हर जो एक इंस्टीट्यूशन है ऑफ द गवर्नमेंट वो दूसरे पे नजर रखे और उसको लिमिट करके रखे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से under the Indian constitution concentration of wealth किसको वायलेट करेगा? बहुत इजी क्वेश्चन होना चाहिए ये, क्योंकि डीपीएसपी आपने पढ़े हुए हैं, डीपीएसपी को वायलेट करेगा। इनफैक्ट आर्टिकल 39 सी जो है डीपीएसपी का सीधे के सीधा बोलता है कि हमें कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वेल्थ को जो है वो कम करना है। देन नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन जो है right to property, again a doable question. हम हमेशा पढ़ते आए हैं कि आर्टिकल 19 और 31 से जो है 19F एंड 31 से जो है निकाल दिया गया था फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट द्वारा, बट इसको क्या बना दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर जो है एक लीगल राइट बना दिया गया under article 300A। And article 300A क्या बोलता है कि no person shall be deprived of right to property except by authority of law. तो यहाँ पे ये नहीं बोला हुआ नो सिटीजन, क्या टर्म यूज किया गया है, नो पर्सन। देयरफॉर सही आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन जो है legal right available to any person, ये जो है सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगेन, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि इनमें से क्या सही कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस ऑफ इंडिया ऑन 26 जनवरी 1950। अब ये सुन के तो बच्चे थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं क्योंकि अलग फॉर्मेट में दिए हुआ। बेसिकली क्या पूछे कि इनमें से कौन से जो हैं at the commencement of the constitution available थे इन द प्रियम्बल एंड कौन से लेटर एडिशंस किए गए हैं। तो हमें पता है सोशलिस्ट एंड सेक्युलर जो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट द्वारा ऐड किए गए थे। तो मतलब 1950 में क्या थी इंडिया की प्रियम्बल में डिस्क्रिप्शन, एक सॉवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, ये जो है उनकी डिस्क्रिप्शन थी। ठीक है, उसके बाद आता है आपका नाइन्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट पे। इनफैक्ट 2020 के पेपर में भी आया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का क्या मतलब है। अगर उसके बाद भी आप नहीं सीखे और आपने ऐसे कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़े तो गलत बात है। इनफैक्ट हमने 2 मिनट सीरीज में सारे कॉन्सेप्ट्स जो है पढ़ाए थे, इंक्लूडिंग कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट, जहाँ पे हमने बताया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का क्या मतलब होता है, it is a limited government. तो यहाँ पे जो डी ऑप्शन है ये आपका सही होना चाहिए। नेक्स्ट जो है ये थोड़ा कल्चर एटसेट्रा से रिलेटेड है, करंट अफेयर से रिलेटेड है। बेसिकली उड़ीसा गवर्नमेंट ने जो है डिसाइड किया कि हम अपने जो प्राइमरी एजुकेशन है वो ट्राइबल लैंग्वेजेस के अंदर भी जो है इम्पार्ट करेंगे। तो 21 ट्राइबल लैंग्वेजेस जो है यहाँ पे उन्होंने एक्सेप्ट की, जिनमें से 3 ट्राइबल लैंग्वेजेस वर हो एंड कोई, तो ये डी ऑप्शन सही है, ये ट्राइबल लैंग्वेजेस हैं। नेक्स्ट अगेन जो नाइन्टी सिक्स्थ क्वेश्चन है, जो आपका लास्ट क्वेश्चन आ गया Polity and Governance का, relatively easy question, again something जिसके अंदर आप एलिमिनेशन टेक्निक अपना सकते थे, राइट। अगेन ऐसा क्वेश्चन जो लक्ष्मीकांत के थ्रू आप कर सकते हैं। क्या भारत रत्न एंड पद्मा अवार्ड्स जो है आर्टिकल 18 के अंडर टाइटल्स माने गए हैं? लक्ष्मीकांत ही नीचे लिखता है नहीं, इनको टाइटल्स नहीं माना गया है। तो हमें पता लग गया कि स्टेटमेंट 1 जो है इनकरेक्ट है, और यहाँ पे पूछा भी है कि आपने इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स बताने हैं, तो इनकरेक्ट है। उसके बाद जो आपका सेकंड स्टेटमेंट है वो भी लक्ष्मीकांत में मेंशन्ड है, जहाँ पे वो बताते हैं कि 1954 में शुरू हुए और एक बार इनको सस्पेंड किया गया था जनता गवर्नमेंट के अंडर 1977 में, पर 1980 ऑनवर्ड्स ये शुरू हो गए। तो ये जो है आपका सही है, तो 2 जो है आंसर नहीं हो सकता। अब हमें पता है यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है। तो सपोज कीजिए आपको नहीं पता कि भारत रत्न में मैक्सिमम कितने दिए जा सकते हैं इन अ ईयर, वैसे 3 दिए जाते हैं। अगर बाय चांस आपको नहीं पता था, एलिमिनेशन टेक्निक यूज करके हम आंसर मार्क कर सकते थे कि इसका सही आंसर जो है सी है, 1 एंड 3 ओनली। ठीक है, तो Polity मतलब डुएबल भी थी, जो डिफिकल्ट क्वेश्चंस है अगर उनमें से आप 2 या 3 छोड़ भी देते हैं ना, तो आप अपने नेगेटिव मार्क्स ही कम करेंगे और अपने पॉजिटिव मार्क्स बढ़ा देंगे। तो कोई बुराई नहीं है क्वेश्चन छोड़ने में, अगर आपको लगता है बहुत ट्विस्टेड है तो बेटर है कि आप बाकी क्वेश्चंस पढ़िए एंड जो इतने डुएबल क्वेश्चंस हैं उनको सही कीजिए, और जो डिफिकल्ट या बहुत टफ लगते हैं उनमें इन्फॉर्म्ड गेस लगाइए। अगर वो भी नहीं लग रहा तो it is more comfortable to leave those around, क्योंकि एक रिलेटिवली टफ पेपर जो है ये था।
तो दोस्तों last but not the least बढ़ते हैं हम स्पोर्ट्स के क्वेश्चंस की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है नाइन्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, आ, उसकी स्टेटमेंट है United Nations Capital Development Fund and the Arbor Day Foundation have recently recognized Hyderabad as 2020 tree city of the world. तो ये थोड़ी सी ट्रिकी स्टेटमेंट है, पर ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि एफएओ पार्टनरिंग ऑर्गेनाइजेशन है आर्बर डे फाउंडेशन के। हैदराबाद को डिक्लेयर किया गया है as tree city of the world, ये वाला पार्ट करेक्ट है, बट एफएओ ऑर्गेनाइजेशन है। सेकंड स्टेटमेंट जो है, हैदराबाद को एक साल के लिए सिलेक्ट किया गया है क्योंकि वो अर्बन फॉरेस्ट को ग्रो और मेंटेन करेगा, ये वाली स्टेटमेंट सही है। तो नाइन्टी सेवेंथ का आंसर है option D, statement 1 is incorrect and statement 2 is correct. आगे बढ़ते हैं, नाइन्टी एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। लॉरेस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड के बारे में ये क्वेश्चन है। तो पहली स्टेटमेंट है American golfer Tiger Woods was the first winner of this award. ये जो स्टेटमेंट है ये सही है, Tiger Woods was the first recipient of this award. दूसरी स्टेटमेंट, The award was received mostly by Formula One players so far. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। जो ये अवार्ड है लॉरस स्पोर्ट्स अवार्ड्स है, स्पोर्ट अवार्ड है, ये अक्रॉस द स्पोर्ट दिया जाता है। एंड अगर हम ओवरऑल देखें twenty nine two thousand year two thousand में पहला अवार्ड दिया गया एंड ट्वेंटी टू इयर्स हो गए हैं इस अवार्ड को देते हुए। तो अगर मेजॉरिटी हम देखें तो मोस्टली टेनिस प्लेयर्स हैं जिन्होंने अवार्ड ये सबसे ज़्यादा बार जीता है अगर हम एज अ स्पोर्ट देखें। फॉर्मूला वन में के भी कुछ ड्राइवर्स हैं, माइकल शूमाकर को मिला है, फॉर्मूला वन की टीम्स को भी मिला है, बट सबसे ज़्यादा जीतने वाली फॉर्मूला वन के ड्राइवर्स नहीं हैं, टेनिस प्लेयर्स हैं। तीसरी चीज, तीसरी statement, Roger Federer received this award maximum number of times. ये बात सही है, रॉजर फेडरर को मैक्सिमम टाइम ये अवार्ड मिला है। तो option C one and three correct है, जो टू सेकंड स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। तो ये सवाल इजी तो नहीं था, बट एक्सट्रीमली डिफिकल्ट कैटेगरी में इसको मैं नहीं रखूंगा। अगर आप प्योरली थोड़ा सा लॉजिक लगाएं और अज्यूमिंग कि आपको स्पोर्ट्स में थोड़ा सा इंटरेस्ट है, थोड़ी सी नॉलेज रखते हैं, then probably this was one of those questions where you could narrow it down to two statements and then go with your gut. जैसे कि statement two, maximum time Formula One players को नहीं, ड्राइवर्स को नहीं दिया। क्यों? क्योंकि उसेन बोल्ट को भी मिला है, टेनिस रॉजर फेडरर को मल्टीपल टाइम मिला है, राफेल नडाल को, नोवैक जोकोविच को। तो आपको पता है कि अगर ये 20-22 साल पुराना अवार्ड है और 8, 10, 12 बार ये टेनिस प्लेयर्स को ही दे चुके हैं, तो मैक्सिमम फार्मूला वन के नहीं है। तो अगर उस स्टेटमेंट के बेसिस पे आप ऑप्शन स्टेटमेंट नंबर टू एलिमिनेट कर दो तो वन एंड थ्री आपके पास आंसर आ ही जाता है। तो आपको ये देखना होता है ऐसे क्वेश्चंस में कि तीन में से कौन सी एक स्टेटमेंट ऐसी है जिसके ऊपर आप एक एलिमिनेशन करके आंसर पे पहुंच सकते हैं, क्योंकि one and two, two and three, one and three and one two and three, simple A B C D वाला लॉजिक है इन चारों इन इन टाइप टाइप के क्वेश्चंस में। तो एसेंशियली आपको एक स्टेटमेंट ऐसी पढ़नी है, ऐसी ढूंढनी है जिसको आप रिफ्यूट कर सके, कह सकें कि ये स्टेटमेंट गलत है। Of course easier said than done, exam के प्रेशर में कंसिडरेशन एब्सोल्युटली डिफरेंट होती है। Question number 99, consider the following statements about thirty second summer Olympics. तो टोक्यो ओलंपिक्स के बारे में पूछ रहे हैं, ये इजी क्वेश्चन है। टोक्यो ओलंपिक्स बहुत ज्यादा देर तक न्यूज में रहा था, तो हम उम्मीद करते हैं कि आपको इसका आंसर आता होगा। Official motto a new world, नहीं, ऑफिशियल मोटो था united by emotion. Sport climbing, surfing, skateboarding, karate, baseball और साथ ही साथ softball, six sports have been included in the Olympics for the first time. तो स्टेटमेंट सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ऑप्शन है आपकी option B.
Right. Last but not the least, ICC world test championship जो इंडिया खेला था, जिसका फाइनल, तो उसके बारे में क्वेश्चन है। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के बारे में जानना चाहते हैं। The finalists were decided by number of matches they won and New Zealand was ranked ahead of England because it won more matches than England. अब अगेन क्या ये इजी सवाल है, क्या ये मुश्किल सवाल है? डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। अगेन एक्सपेक्टेशन आपसे यही है कि क्रिकेट को चलते हुए 120, 130, 140 साल होने को आए, राइट। नाइनटीन्थ सेंचुरी, लेट नाइनटीन सेंचुरी में डेवलप हुई ये गेम है और 120, 130, 140 सालों में पहली बारी एक ऐसा फॉर्मेट कंसीव किया गया कि टेस्ट्स के बेसिस पे टेस्ट मैचेस को एक चैंपियनशिप का रूप दिया गया और पहली वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप कंडक्ट करी गई 2019 से 2021, राइट। अब उसके फाइनल में इंडिया पहुंचा, तो कहीं ना कहीं ये देश के लिए सिग्निफिकेंट अचीवमेंट तो है, इंपॉर्टेंट है। मोर ओवर अगर आप इंडिया की टेस्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो India has been doing exceedingly well in test match cricket. तो स्पोर्ट्स पेज अगर कभी खोला हो तो शायद आपको आइडिया रहा हो। तो एक ये लीग थी कि एक एक टीम बाकी टीम्स के साथ compete कर रही है और थोड़ा कॉम्प्लेक्स इसका मैकेनिज्म है पॉइंट्स का, उसमें आपको बहुत ब्रीफली बता देता हूँ कि अगर इंडिया और एक्स कंट्री के साथ मैचेस हो रहे हैं तो अगर तो दो मैच हैं तो उनकी number of points per match X है, अगर थ्री मैच की सीरीज है तो number of points per match Y है। फॉर एग्जांपल हम बेस मान लेते हैं, से हंड्रेड पॉइंट्स का बेस है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में मैच हो रहे हैं, हंड्रेड पॉइंट्स की वो टूर्नामेंट है, हंड्रेड पॉइंट्स की वो सीरीज है रादर। अगर तो इंडिया श्रीलंका के बीच में दो ही मैच हुए तो हर मैच आपका फिफ्टी पॉइंट्स का हो गया क्योंकि सीरीज हंड्रेड पॉइंट्स की है। अगर तीन मैच हुए तो thirty three point three three points का हर मैच हो गया। अगर चार मैच की सीरीज हुई तो पच्चीस पच्चीस पॉइंट का हो गया। अगर पांच मैच की सीरीज हुई तो बीस बीस पॉइंट का हो गया। तो इस तरीके से हर कंट्री ने बाकी कंट्री के साथ, सारी की सारी नहीं लेकिन कुछ कुछ कंट्रीज के साथ मैच खेलने थे, डिपेंडिंग कि कितने मैच की सीरीज है, हर पॉइंट का, हर मैच का एक नंबर ऑफ पॉइंट्स होते थे कि 20 का मैच, 20 पॉइंट्स का मैच है ये, या 25 का है, या 30 का है, या 40 का है, या 50 का है, राइट। अगर आप जीतते हो तो आपको पूरे पॉइंट्स मिल जाएंगे, अगर आप हारते हो तो उससे कुछ नंबर ऑफ, कम नंबर ऑफ पॉइंट्स दोनों टीम्स के बीच में शेयर हो जाएंगे। तो हुआ क्या, हुआ ये कि कोविड बीच में आ गया। तो पहले क्या सोचा गया था कि सारी teams equal number of matches खेलेंगी और इक्वल नंबर ऑफ पॉइंट्स के लिए खेलेंगी, तो जिसके ज़्यादा पॉइंट्स होंगे वो टीम क्वालिफाई कर जाएगी। बट कोविड आ गया और कोविड के चलते हुए जो हर कंट्री के बीच में रोक लगाई गई ट्रैवल करने के लिए, उसके तहत ये डिसाइड किया गया कि अब सब कंट्रीज के नंबर ऑफ मैचेस प्लेड और number of points played for वो बराबर नहीं हो पाएगा। तो कैसे डिसाइड करें कि किस कंट्री को नंबर वन पे रखें और किस कंट्री को नंबर टू पे रखें? तो उन्होंने ये सोचा कि number percentage of points won, मतलब कि इंडिया ने 500 पॉइंट्स वर्थ के मैचेस खेले हैं और उस पॉइंट 500 पॉइंट के वर्थ ऑफ मैचेस में इंडिया ने 350 पॉइंट स्कोर किए हैं, तो इंडिया की परसेंटेज है 70। न्यूजीलैंड ने 400 पॉइंट्स के लिए वर्थ ऑफ मैचेस खेले हैं और उन्होंने उसमें 290 पॉइंट स्कोर किए हैं, तो न्यूजीलैंड की परसेंटेज आ गई 72.5, 290 अपॉन 400। सिमिलरली इंग्लैंड ने 300 पॉइंट के मैच खेले हैं पर पॉइंट्स उनके अभी 180 ही आए हैं, तो 180 आउट ऑफ 300, 60% पॉइंट्स वन। तो परसेंटेज पॉइंट्स वन के बेसिस पे आपको रैंकिंग दी गई। उस रैंकिंग के बेस पे इंडिया और न्यूजीलैंड ने क्वालिफाई किया as the top two teams. New Zealand के पॉइंट्स 420 थे, इंग्लैंड के पॉइंट्स 442 थे, इंग्लैंड के पॉइंट्स ज्यादा थे टेबल में, but percentage points won as compare to total points available, उसके बेसिस पे इंडिया और न्यूजीलैंड ने क्वालिफाई किया as the top two teams in the table and दोनों के बीच में फाइनल हुआ जो न्यूजीलैंड ने जीता। तो finalist were decided by the number of matches they won, incorrect है, it was decided by the percentage of points they won compared to the percent, uh, compared to the total number of points they had played for. Then uh, statement 2, New Zealand was ranked ahead of England because it won more matches than England. नहीं, New Zealand was ranked ahead of England because percentage points won New Zealand का ज्यादा था, जबकि इंग्लैंड के एक्चुअल नंबर ऑफ पॉइंट्स ज्यादा थे न्यूजीलैंड से। तो इसका आंसर है डी, करेक्ट ऑप्शन है D, neither one nor two. तो ये थे आखिरी के पांच चार सवाल। क्वेश्चन पेपर के बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बात करूंगा, ऑलरेडी सारे फैकल्टी मेंबर्स आपके साथ बात कर चुके हैं। इजी पेपर नहीं था किसी भी हाल में। लास्ट ईयर जितना डिफिकल्ट नहीं कह सकते, उससे स्लाइटली ईजियर कह, कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि Economy के क्वेश्चंस ऐसे थे जो डूएबल थे। अगर आपको कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी है Economy में तो आप कर सकते हैं 15 में से 10-11 क्वेश्चंस। सिमिलरली Polity कर सकते हैं। अगर आप करंट अफेयर्स पढ़ते आए हैं अच्छे से तो Geography, Environment और Science पर्टिकुलरली आपका स्ट्रॉन्ग फोर्टे हो सकता है। अब आपका बैकग्राउंड ह्यूमैनिटीज़ हो, Science हो, अगर आप UPSC एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो Science के स्टूडेंट्स को ह्यूमैनिटीज़ पढ़नी है, ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट्स को Science पढ़नी है। और जितनी ज़्यादा अवेयरनेस आजकल अवेलेबल है, जितनी ज़्यादा इंफॉर्मेशन आजकल अवेलेबल है कोविड के बारे में, डिजीजेस के बारे में, आरएनए और डीएनए के बारे में, जेनेटिक एडिटिंग के बारे में, राइट। ये बहुत ज़्यादा है और कहीं ना कहीं एक्सपेक्टेड भी था कि कोविड के चलते हुए UPSC कुछ ना कुछ ये चीज़ें पूछेगा ही पूछेगा, जो उन्होंने पूछी भी। तो if you were well prepared in these things तो this was something that you could actually do well in and आप कंफर्टेबल मार्क्स ला सकते हो कि आपको टेंशन नहीं होगी कि मेरा होगा कि नहीं होगा। History on the other hand, मैं ज़रूर कहूँगा, चाहे मेरा सब्जेक्ट है, कि it was a more difficult set of questions for history, कि अराउंड जो 20 के आसपास क्वेश्चंस आए हैं, 20 क्वेश्चंस आए हैं, 6 या 7 क्वेश्चंस ऐसे थे जो रिलेटिवली इजी टू डू थे, कुछ 5 या 6 क्वेश्चंस ऐसे थे जिन पे आप थोड़ी सी अपनी नॉलेज अप्लाई करके एक या दो स्टेटमेंट एलिमिनेट करके you could have backed yourself कि यार दो स्टेटमेंट पे ले आया हूँ, इनमें से क्या हो सकता है, चलो ये कर देते हैं। That is something that we talked about कि आपको करना ही करना है। एंड 7 क्वेश्चन या 8 क्वेश्चन History के ऐसे थे जो काफ़ी डिफिकल्ट थे। You would need to know history really really well, you would need to know the facts really really well to be able to answer those questions, right? तो वन ऑफ दोज ईयर्स की History काफ़ी टफ आई है, नॉट दैट कि लास्ट ईयर भी थोड़ी ईजी थी, लास्ट ईयर भी इक्वली ही डिफिकल्ट थी। बुद्धिज्म के ऊपर इतने क्वेश्चंस आए थे, UPSC आजकल करने लग गया है History का, उनको लग रहा है कि एग्जॉस्ट कर चुके हैं वो सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस, तो कुछ भी पूछ रहे हैं, कहीं से भी पूछ रहे हैं। It's getting tougher and tougher day by day, right? Economy, polity, very very conceptual. As long as your as long as your fundamentals of the subject are strong, you will be able to score very very well in these subjects. So slightly less difficult than last year, but not the most easier paper, definitely ये ज़रूर है, राइट? होपफुली आपने इस पेपर में अच्छा किया होगा। एंड अगर आपका पेपर ही अच्छा हुआ है and if you are expecting कि मेंस आप लिखेंगे इस बारी प्री में इतने मार्क्स आ रहे हैं, तो कल यानी कि मंडे से ही आपके साथ मेंस के प्रोग्राम्स हम शुरू कर देंगे, मेंस की सीरीज शुरू कर देंगे अपने यूट्यूब चैनल पे, तो देखते रहिएगा। आपका प्री अगर अच्छा नहीं हुआ या आप फर्स्ट टाइम अभी 22 में लिखेंगे और प्री का पैटर्न समझना चाहते हैं, प्री की डिस्कशन देखना चाहते हैं, तो कमिंग वीक में every day 10 AM subject wise हम आपके साथ प्री, प्री के हर सब्जेक्ट uh, के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, राइट। कल से शुरू होगी हमारी discussion 10 AM on a YouTube channel. Economy से डिस्कशन शुरू करेंगे, हर दिन एक सब्जेक्ट, उस सब्जेक्ट के जो 12, 15, 18, 20 जितने भी क्वेश्चंस आए हैं उनको डिटेल में आपके साथ डिस्कस करेंगे और ये बताएंगे कि ये क्वेश्चन कहाँ से आया, क्या बैकवर्ड लिंकेज है, करंट अफेयर्स में कहाँ था, कैसे आपने उस क्वेश्चन को अप्रोच करना है, अगर आप हमारे साथ या कहीं पे जनरल स्टडीज़ अपनी प्रिपेयर कर रहे हैं तो कैसे इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं, कौन सी स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स हैं जिनसे बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं तो उनको आप पढ़ें, राइट। ये सब आपके साथ हम डिस्कस करेंगे मंडे 11 अक्टूबर ऑनवर्ड्स, राइट। तो आज के हमारे prelims 2021 के डिस्कशन में इतना ही। होपफुली आपका पेपर अच्छा गया होगा। मिलेंगे आपसे हमारी बाकी की सीरीज में। Thank you very much.